नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का खरा सौदा में। मैं हूँ प्रियंका और मेरे साथ है डिम्पी। तो एक बड़ी सांता रैली चलने के बाद भारतीय बाजार अब अगला साल के आखिरी हफ्ते में, इस मंथ की लास्ट एक्सपायरी वीक में, क्वार्टर की एक्सपायरी में ग्लोबल बाजारों से अच्छे संकेतों के बीच आठ हफ्ते लगातार यूएस मार्केट चली है। हम लगभग 2000 पॉइंट नीचे चल चुके हैं। अब ऊपर की कॉल्स में कहां तक का एक्शन पॉसिबल है? ये हफ्ता टिपिकली एक लल वीक माना जाता है। क्या थोड़ा सा साइडवेज हो सकता है या फिर एक्शन तेज रहेगा? अगले ढाई घंटे कई सारे अहम ट्रिगर पर बात होगी, ग्लोबल मार्केट्स पर बात होगी, इंडियन मार्केट के सेटअप, एफएनओ स्ट्रैटेजी और आपके लिए ट्रेड स्ट्रैटेजी सब कुछ लेकर आएंगे। एक एक कर सार सब कुछ डिस्कस करते हैं। पहले एक बार चार बड़े ट्रिगर्स समझते हैं, फिर डिम्पी के पास इंडियन मार्केट्स को भी डिस्कस करेंगे फ्राइडे को क्या हुआ था। पहली बात, शुक्रवार को आपको एक थोड़ा सा डाउ दबाव में दिखाई देगी, लेकिन आप देखें आठ हफ्ते से लगातार यूएस मार्केट्स में तेजी दिखी और शुक्रवार को भी एक पॉजिटिव नोट पर ही बाजार बंद हुआ। आप एक यहां से अगर क्यों लें तो इक्कीस चार सौ के पास आपको गिफ्ट Nifty दिखाई दे रहा है, जो ऑलरेडी हम और ऊपर की कॉल्स में आपको अच्छा एक्शन दिख रहा है, रोल ओवर फिगर स्ट्रॉन्ग दिख रही है। तो देखना होगा इस हफ्ते में कौन से स्पेसेस चल सकते हैं और कहां थोड़ी साइडवेज मूव रह सकती है। यूपीएल पर एक अपडेट आ सकता है। यूपीएल क्योंकि राइट्स इशू से बयालीस सौ करोड़ आपको याद होगा पिछले हफ्ते बोर्ड की बैठक थी और यहां से उन्होंने बयालीस सौ करोड़ रुपए जुटाने की बात कही। यूपीएल में एक्शन था, केमिकल फर्टिलाइजर और एग्रोकेमिकल stocks चल रहे हैं, तो यूपीएल में फर्दर ट्रेड स्ट्रैटेजी क्या यहां से भी बनती है, इस पर बात करेंगे। प्राइमरी मार्केट के एक्शन को डिस्कस करेंगे, कहां कहां अब भी आपके लिए मौके हैं और कौन सी लिस्टिंग होगी, लिस्टिंग गेन्स लेकर निकल जाना चाहिए, फिर stocks में रहना चाहिए। प्राइमरी मार्केट में भी तसल्ली से आगे बात होगी, लेकिन पहले एक बार घरेलू बाजार को डिस्कस कर लेते हैं डिम्पी के साथ कि उन्होंने बड़े डेटा पॉइंट्स देखे क्या। हम देख रहे हैं कि लगातार डिम्पी ये बात हम लास्ट वीक से कर रहे हैं मॉर्निंग कि जो जितने भी करेक्शन या फिर डिप्स आ रहे हैं वो बहुत शैलो हैं और फट से आपको बुल्स की पकड़ में दिखा भी दे रहा है बाजार। चर्निंग भी बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही है, लेकिन अगर आप देखें तो ओवरऑल सारे स्पेसेस से अच्छा कंट्रीब्यूशन दिख रहा है। आप क्या रीड कर पाए फ्राइडे को इंडियन मार्केट से?
देखिए, बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि इस पूरे ही चार पांच दिन के अंदर आप देखेंगे तो मार्केट ने एक वर्ड का बहुत अच्छे से सार्थक किया, दैट इज कॉल्ड शेकिंग. बाजार वहीं का वहीं खड़ा है, लेकिन कई लोगों को ये फील होता हुआ दिखा कि मार्केट अभी चल रहा है या फिर मार्केट तो अभी करेक्शन फेज में आ रहा है। एक्चुअली हो क्या रहा है कि मार्केट ने ना पूरा एक्सपायरी के फैक्टर्स को एक्सपायरी से पहले ही कर रखा है, तो इसके पास अब बहुत कुछ है नहीं अभी करने के लिए। यह है पहला नोटिसेबल पॉइंट्स जो कि आपको डाटा में दिखेगा। दूसरा क्या है कि अगर आप ग्लोबल मार्केट्स में देखेंगे ना तो वो भी कुछ कुछ इंडियन मार्केट्स के तर्ज पर चले हुए हैं, यानी वहां पर भी रैली काफ़ी फास्ट है और उन्होंने नॉन स्टॉप जब एफ आईज नहीं भी आए थे तब भी ग्लोबल मार्केट हमारे फेवर में आके खड़े हो गए थे। तब से हम देख पा रहे हैं नॉन स्टॉप ग्लोबल मार्केट्स का भी असर भारतीय बाजारों पर पड़ा।
तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि शायद अभी थोड़ा वेट भी करेगा मार्केट इन सब चीज़ों को डाइजेस्ट करने में, और ये सीरीज़ अपने आप में इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद की जो सीरीज़ आएगी ना उसमें बजट तो नहीं होगा क्योंकि वोट एंड अकाउंट है, लेकिन उसमें अर्निंग्स की बहुत इंपॉर्टेंट है और इलेक्शंस को लेकर काफ़ी हद तक सुगबुगाहट रहेगी, यानी कि पॉलिसी फ्रंट को लेकर क्या बातें आती है। तो ये अपने आप को बाजार थोड़ा वेट कर रहा है, थोड़ा रोके हुए है। इसमें एफ का रोल क्या है? एफ का रोल बहुत ही अच्छा था और एफ ने मार्केट को यहाँ तक बुलंदी से खड़ा किया है। थोड़ी बहुत चर्निंग मेरे को लग रहा है मार्केट के अंदर अभी और होगी। ये चर्निंग्स आपको सेक्टर टू सेक्टर हो सकती है। एग्जाम्पल के लिए मैं सिर्फ दो ही शेयर आपके सामने रखूंगा। आप HDFC बैंक और इन्फोसिस को दिखा दीजिए, इंट्राडे का जो फ्राइडे को काम हुआ है, इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से आईटी वाले शेयर्स थोड़ा वापस से अपनी पोजीशनिंग को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, रोल ओवर में भी दिख रहा है। ये HDFC bank days लो पे, एक बार जरा इन्फोसिस भी दिखाइएगा, वो आपको बकायदा डेज हाई के आसपास जाके बंद होगा। ये आप देखिए इन्फोसिस डेज हाई पे जाके बंद है। तो ये ना आपको साफ साफ बटा हुआ बाजार आपको दिखेगा और ये सिर्फ इंडेक्स मैनेजमेंट हमारे यहाँ पे इसको बोला जाता है कि ये इंडेक्स मैनेजमेंट का पार्ट है। अंदर ही अंदर काफ़ी बड़ी बड़ी न्यूज़ है, जैसे भी आपने रिलायंस की हेडलाइंस पढ़ी, जैसे आपने यूपीएल की, पेटीएम की, इस सभी न्यूज़ और इनफैक्ट सेबी का भी जो बयान आया है जल्दी से सेटलमेंट करने वाला, तो ये सब बाजार के लिए पॉजिटिव नोट लेके आ रहे हैं। लेकिन क्या इंडाइसिस में कुछ हो जाएगा? चांसेस कम लगते हैं। इंडाइसिस से बाहर देखेंगे मार्केट बुल फेज में है और अच्छी अर्निंग्स का वेट कर रहा है। और मैं आपको बताऊं, इस बार का ना तीन चार दिन अगर आप छुट्टी पे नहीं भी गए हैं ना, तो आप छुट्टी जैसा ही फील करेंगे मार्केट्स को देख के। अगर आप नहीं गए हैं तो आपको फीलिंग भी छुट्टी जैसी आएगी। तो थोड़ा सा आप इस तरह से अपने आप को देखेगा और आपको कुछ कुछ वैसे ही आ, आ, आपको बनता हुआ दिखेगा मार्केट। फिलहाल तो प्रियंका यही है इस समय, कुछ ज़्यादा बोलने के लिए नहीं। अगर आप पहले ग्लोबल एक बार मेरे को ज़रा बता दें, उसके बाद फिर मैं आपको एफ एंड ओ के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ एक बारीकियां वो मैं बता दूंगा। लेकिन इस बीच जरा ग्लोबल मार्केट्स में अगर कुछ उथल पुथल है तो वो आप नोटिस करवा दीजिए प्लीज़।
बिल्कुल, इनफैक्ट ग्लोबल मार्केट में सब देखिए अच्छा माहौल है। आप आठ हफ्ते लगातार यूएस मार्केट्स में आप तेजी देख रहे हैं। लास्ट वीक उनके लिए भी ये हफ्ता रहेगा, हालांकि आज एशियन मार्केट्स में कई जगहों पर बंद भी है, जापान को हांगकांग के बाजार बंद है, लेकिन एशिया यूएस मार्केट्स में शुक्रवार को क्या संकेत है? कल वहां भी बाजार बंद थे, तो जो बड़े संकेत निकल कर आए उसमें एक सबसे बड़ा इकोनॉमिक इंडिकेटर जिसकी बात हम लास्ट वीक भी कर रहे थे वो था पीसीई का डेटा। बहुत ही बड़ा गाउज होता है, इन्फ्लेशन का बेंचमार्क सेट करता है फेड के लिए भी, और वहां पर एक अच्छी रिस्पाइट की न्यूज आई क्योंकि आप मई 2021 के बाद के लोअर लेवल्स ऑफ इन्फ्लेशन देख रहे थे। एक्सपेक्टेशन जितनी थी अनुमान से कम आए। सालाना आधार पर 3.2 परसेंट की बढ़ोतरी थी, मंथली आधार पर 0.1 परसेंट की। तो, तो कहीं ना कहीं एक आपको डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी क्लियरली दिख रही है इन्फ्लेशन की, और ये फेड के रिप्रेजेंटेटिव है ओपनली आकर बात भी कर रहे हैं और बाजार यही सुनना भी चाहता है क्योंकि अब एक्सपेक्टेशन है कि रेट कट यहां से कैसा होगा, उसके लिए बड़ा गाउज आपके लिए इन्फ्लेशन का ट्रेजेक्टरी है जो नीचे की तरफ दिख रही है। दूसरे सारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आप देखें, डॉलर इंडेक्स 101 के पास है, बॉन्ड यील्ड चार परसेंट के नीचे है, थ्री पॉइंट एट परसेंट के पास बॉन्ड यील्ड बनी हुई है। और साथ ही आप क्रूड की बात करें, वहाँ थोड़ी सी क्रूड के अपने एक अलग स्ट्रेस पे, अलग एक मैटर पे टेंशन जरूर चल रही है, लेकिन चाहे वो रेड सी का था, फिर उसके बाद थोड़ा सा प्रोडक्शन टाइट होने की वजह से है, लेकिन ओवरऑल अस्सी डॉलर के नीचे क्रूड हमारे लिए इमर्जिंग मार्केट के लिए अच्छा है। तो सारे इकोनॉमिक इंडिकेटर एक अच्छी पिक्चर इंडियन मार्केट्स के लिए बना रहे हैं और आप देख भी रहे हैं कि ग्लोबल मार्केट से आपको हवा माहौल, मूड माहौल अच्छा देखने को मिल रहा है। अब एफएनओ के संकेत डिम्पी क्या यहाँ से पिक करें, क्योंकि अगर हम फ्राइडे का डेटा देखें, मैं आप ही का डेटा पढ़ रही थी, कहीं ना कहीं इक्कीस आठ सौ और बाईस हजार की कॉल्स में भी अच्छा एक्शन दिख रहा है, नीचे भी एक बेस बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से किस तरह की ट्रेजेक्टरी रह सकती है? एफएनओ में बड़ी बातें निकल कर आई क्या है?
देखिए, आपने जो भी बात बताई ना कि एक अच्छा बेस बन गया है और ऊपर आके रेजिस्टेंस भी है, यही इसका क्रक्स है। अगर आप मेरे से बोलेंगे कि चार दिन, अगले तीन चार दिन में क्या होगा, तो मैं बोल सकता हूँ बहुत अपने डाटा के बेसिस पर और स्टडी के बेसिस पर कि ना तो ओवर, ना ही ब्रेक आउट होगा, ना ही ब्रेक डाउन होगा, और इस बीच बाजार बीच में ही रह जाएगा। ये इक्कीस हज़ार, इक्कीस हज़ार दो सौ की अहम सपोर्ट एरिया को ब्रेक नहीं करेगा। वजह इसने इसको पक्का किया हुआ है, बार बार रिवर्सल आए हुए हैं, एवरेजिंग का रूल यहाँ पे लागू हो जाता है। दूसरा ऑप्शंस का ट्रेड यहाँ पे काफ़ी एक्टिव है, ये इसको तोड़ने नहीं देगा। क्या ऊपर जाते समय हम ट्रेड लेंगे क्या? ऊपर साढ़े चार सौ से साढ़े पाँच सौ तक का जो एरिया है ये एक तरह का रेजिस्टेंस एरिया है। तो आपके पास के आप बंद भी तो मिडल में हुए हो इक्कीस तीन सौ पचास पे, अब आपके पास जस्ट डेढ़ सौ पॉइंट नीचे का एक सपोर्ट है, जस्ट डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर का एक रेजिस्टेंस है, तो इस डेढ़ सौ पॉइंट में आज का दिन भी निकलेगा, अगर कुछ नहीं हुआ तो कल का दिन भी निकल जाएगा। और थोड़ा एक्सपायरी का इंपैक्ट आपको, क्योंकि आईटी चल रहा है तो Nifty पे थोड़ा सा हम हो सकता है ड्रैग करने की कोशिश करें बस, अदरवाइज वैसे कुछ नहीं लगता कि कुछ बहुत बड़ा मोमेंटम आएगा। हमने ना इस मंथ से अगले मंथ के कॉन्ट्रैक्ट में रोल ओवर कॉस्ट वगैरह भी चेक की हुई है, वो ठीक है। इस बार के तो शॉर्ट कवरिंग आपको मिलेगी, माइनस नौ परसेंट सीधा ही घट गया और अगली बार में पोजीशनिंग धीरे धीरे रोल करके जा रही है और ये लॉन्ग साइड पे रोल हुई है, थर्टी थ्री परसेंट का रोल ओवर का नंबर है Nifty पर। कुल मिला के सारी बात एफ एंड ओ डाटा के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं जो ऑप्शंस का डाटा मैंने जोड़ा, रोल ओवर का डाटा जोड़ा, वो यही बताता है कि जिनके पास पोजीशन है उनको लॉन्ग साइड पे रोल ओवर करनी चाहिए और उनको इक्कीस हज़ार से लेके इक्कीस हज़ार दो सौ का स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंग। हाँ, कहीं इक्कीस हज़ार भी लगाएंगे, कहीं इक्कीस एक सौ भी लगाएंगे, ये दो सौ पॉइंट की रेंज एक सपोर्ट की है और उनको रोल जरूर करना चाहिए, क्योंकि मार्केट के अंदर अभी कोई भी ऐसा सिग्नल नहीं आया जिससे वो लगे कि वो टूट रहा है या वो नीचे जा रहा है। ये पहला पॉइंट है। दूसरा, साढ़े चार सौ, साढ़े पाँच सौ, छह सौ वाला एरिया रेजिस्टेंस का एरिया भी है। यहाँ पे अगर मान लीजिए किसी के पास शॉर्ट है उसको भी रोल करना चाहिए जब तक ये रेंज टूटती नहीं है। हो सकता है झटके से उसको 200-300 पॉइंट और मिल जाए। जैसे मैं लॉन्ग वालों को बोल रहा हूँ ना, रोल, रोल करें आप, तो शॉर्ट वाले भी रोल करें, क्योंकि इन दोनों में से किसी एक को अगले महीने के शुरुआत के पाँच सात दिन के अंदर ही गेम चेंजर के रूप में मिल जाएगा। एक का सौदा कटेगा ही कटेगा, तो तय है, ठीक। तो लेकिन रोल ओवर दोनों को करना चाहिए क्योंकि दो दो सौ पॉइंट की पॉसिबिलिटी अभी भी यहाँ से बनती है।
एक और बात, प्रीमियम शेड है, शॉर्ट कवरिंग थोड़ी हुई है, तो इसका मतलब यह है कि मार्केट चर्न करेगा। एज सच कोई नंबर ड्रास्टिकली चेंज हो रहे हैं ऐसा तो नहीं लग रहा। अब आप बैंक Nifty के बारे में भी मैं पॉइंट रख ही देता हूं आपके सामने। बयालीस पॉइंट का रोल ओवर, इस बार अनवाइंडिंग, अगली बार की सीरीज के अंदर भी खास मोमेंटम नहीं बन रहा। IT का मैंने एक एग्जांपल आपको बता ही दिया कि कैसे H D F C days लो पे और इन्फोसिस डेज हाई पे बंद हुआ, इसका मतलब चर्निंग का पार्ट है। तो एक पॉइंट ये है कि बैंक Nifty से आप ज़्यादा ट्रस्ट ना करें। होता क्या है कि ना लो रोल ओवर और हाई रोल ओवर या फिर नेगेटिविटी सीरीज के एंड में, तो वही टर्न हो जाती है पॉजिटिविटी सीरीज के स्टार्ट में। तो फिलहाल अभी आपको क्या होगा ना, अभी बैंक Nifty का रोल ओवर और बैंक Nifty का डाटा कमजोर है, ये ना नई सीरीज में चलेगा जाके, तो आपको तीन चार दिन ना थोड़ा ये परेशान भी करेगा। तो आप बैंक Nifty में ज़्यादा घबराइएगा नहीं। सैंतालीस हज़ार से अड़तालीस हज़ार की मोटा मोटी रेंज है, सैंतालीस हज़ार जल्दी जल्दी ब्रेक करेगा नहीं, अड़तालीस हज़ार जल्दी जल्दी ब्रेक करेगा नहीं। तो इन दोनों ही केसेस में ये अपने आप को बचाने की सिर्फ कोशिश करेगा। पुट कॉल रेशो करीब करीब एक के आसपास है, विक्स करीब साढ़े तेरह के आसपास है। ये सब इंडिकेट कर रहे हैं कि मार्केट के अंदर ना तो ब्रेकआउट ना ही ब्रेकडाउन ऐसा कुछ होने जा रहा है। और एफ I का नंबर भी कुछ कुछ यही है, पैंसठ परसेंट लॉन्ग के साथ हम अगली सीरीज में जा रहे हैं। रिटेलर्स के पास चालीस परसेंट माल पड़ा हुआ है, ना ही डी आई छोड़ रहे हैं ना ही एफ I छोड़ रहे हैं जो रिटेल के पास आ रहा हो, और ना ही रिटेल खरीदने के लिए उत्सुक है। तो इसलिए सब के सब अपनी अपनी पोजीशंस पे खड़े हुए हैं कि कोई एक तो गलती करे उसका फायदा सब लोग लेंगे, लेकिन कोई गलती अभी कर नहीं रहा, जैसा का तैसा डाटा जैसे बन रहा है यही आगे शायद सीरीज में चला जाए।
ओके, तो यानी डिम्पी थोड़ा ट्रिकी हो सकता है इंडेक्स को ट्रेड करना। स्टॉक कौन सा आपने फिर आइडेंटिफाई किया जिसमें एक अच्छी पोजीशन ली जा सकती है?
देखिए, एक शेयर ज़रूर मैं बोलूँगा, वो मिस्टर भसीन भी कई बार आपको नोटिस करा चुके हैं, पॉलिसी के हिसाब से वो टूटा था शेयर, उस शेयर का नाम है आईजीएल। उसने अपना ना बेस बना लिया, वो बेस काफ़ी स्ट्रांग है, काफ़ी अच्छा है, एनर्जी का रोल ओवर भी काफ़ी अच्छा है। हमने इसके जैन के और दिसंबर के दोनों के कॉन्ट्रैक्ट भी चेक किए। दिसंबर के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कवरिंग आ रही है और जैन के अंदर लॉन्ग पोजीशंस है, यानी कि जो आदमी इसको एकुमुलेट कर रहा है वो अगली सीरीज में जाके प्रॉफिट कमाएगा। तो आप भी यही काम कीजिए, आप ना दिसंबर को तो छोड़ ही दीजिए, आप सीधा जनवरी वाले कॉन्ट्रैक्ट को प्लस कीजिएगा आईजीएल के। ये जो आप हरी लाइन देख रहे हैं ये 50 दिनों की एवरेज है और जो ऊपर रेड कलर की लाइन है 200 दिनों की एवरेज है। टेक्निकल्स में एक बेसिक सा रूल होता है, जहां पर आप खड़े हो और जहां पर आपको दिख रहा है वहां पर आपको जाना होता है। आप 50 पे खड़े हो, 200 पे आप जाओगे तो आपके पास ना 30-40 रुपए का पूरा पूरा रूम है और आप चाहें तो 30-40 रुपए के हिसाब से आईजीएल में पोजीशन ले सकते हैं। मेरे को लगता है कि 440 तक का टारगेट सिर्फ पुल बैक पुल बैक में आ जाएगा। रिस्क रिवॉर्ड भी अच्छा है, सेक्टर की चर्निंग भी हो रही है, जैसे मैंने कहा एनर्जी के अंदर मूव काफ़ी अच्छा है, पॉजिटिव रोल साइड पे हमको देखने को मिल रहा है। और ये थोड़ा पिटा हुआ शेयर है, सीरीज का चला हुआ शेयर भी नहीं है, तो सारे फैक्टर ना आपके हक में है। तो इसलिए आईजीएल के अंदर थोड़ी बहुत पोजीशन ली जाए। 405 408 की रेंज में प्लस है, 440 तक जाने के चांसेस हैं। अगली सीरीज का एक दमदार, एक पुल बैक वाला, एक स्ट्रॉन्ग बेस बनाने वाला शेयर हो सकता है। आप इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये हमारी तरफ से इकलौता ही शेयर है जो अगली सीरीज़ के लिए हिसाब से आप इसको ध्यान रखें।
ठीक है, आईजीएल पर आपको नजर बना के रखनी है। डिम्पी काफी डिपस्टिक करके आपके लिए एक स्टॉक लेकर आते हैं, तो इस पर नजर जरूर रखें। अब trade specific action, stock specific action कहां कहां देखने को मिल सकता है, हमारा पैनल पूरा तैयार है आपकी मदद करने के लिए। वैशाली पारेख, किरण जानी और कपिल शाह तीनों हमारे साथ बने हुए हैं। Good morning to all of you. Start करते हैं वैशाली से। वैशाली, जिस तरह का बेस की हम बात कर रहे हैं कि आप इक्कीस दो सौ, इक्कीस तीन सौ, इक्कीस चार सौ सब पर एक अच्छा खासा यहाँ अग्रेसिव ओपन इंटरेस्ट एडिशन दिखा है इनके पीई में, ऊपर की तरफ जो कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड होते हुए दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो इक्कीस आठ सौ, बाईस हजार हो, कितना दम रखते हैं ऊपर लाने के लिए बाजार को?
Very good morning. Actually, uh, market needs to cross 21,470 decisively. मैं स्पॉट बेसिस की बात कर रही हूँ। तो एक बार ये क्रॉस होता है और सस्टेन होता है, then well 21,700, 21,800 के टारगेट्स दिख सकते हैं। और देखा जाए तो रिलायंस है, आईटी सेक्टर है, bank sector is a bit sluggish, but IT sector साथ दे रहा है, even Reliance is going strong. So I think it is quite likely that हम आगे बढ़ेंगे और we will go towards 21,700. So that is my view, but well, clarity तो आगी आएगी ओनली 21,470 को क्रॉस करते हुए।
ठीक है, इक्कीस सात सौ की तरफ आपको दिखता है, लेकिन इक्कीस चार सौ डिसाइसिवली ऊपर ब्रेक करना चाहिए। तो ये इंडेक्स पर एक व्यू है। आप ट्रेड स्ट्रैटेजी भी समझ लेते हैं, एक्सपर्ट्स दे के आ रहे हैं। कपिल, मॉर्निंग, आपके आज के ट्रेड्स क्या होंगे? Please unmute yourself Kapil, आपकी आवाज कैसे आएगी अब तक नहीं तो? Kapil, can you hear me? Ji जी जी हाँ, आप बताइए।
Yes, am I audible now?
बिल्कुल हम सुन पा रहे हैं।
I am so sorry. जो तो बेसिकली स्टॉक के हमने दो स्टॉक का हमने सिलेक्शन किया हुआ है यहाँ पे, जिसका स्ट्रक्चर और मोमेंटम अभी ऑन होना ड्यू है। कंज्यूमर ड्यूरेबल stocks में हमने काफी टाइम से एक साइडवेज फेज देखा था, लेकिन अभी के टाइम पे वो एक मोमेंटम ट्रैक्शन हमें यहाँ पे बिल्डअप होते हुए देखने मिल रहा है। तो सबसे पहला स्टॉक हमारे हवेल्स का रहता है। हवेल्स का अभी इंटरनली सपोर्ट लेवल पे टेस्ट किया हुआ है और इमीडिएटली जो रेजिस्टेंस लेवल थे उसका भी हमें ब्रेकआउट देखने मिला है। तो यहाँ पे हमें एक बुलिश कंटिन्यूएशन साइन देखने मिल सकती है। तो 1350 का लेवल है, 1320 का स्टॉप लॉस रहेगा और ऊपर में 410 के अराउंड हमें टारगेट देखने मिल सकते हैं। एक ये कॉल है। और दूसरा, जैसे कि हमने पिछले कुछ सत्रों में देखा हुआ था कि आईटी stocks में काफी एक अच्छी मोमेंटम देखने मिली हुई है, तो मेरा व्यू अभी भी यही बनता है कि आईटी सेक्टर्स में मोमेंटम अभी कंटिन्यू और भी रहनी चाहिए। तो यहाँ पे मेरा एक पिक बनता है एलटीआई का, 6230 का लेवल पे चल रहा है अभी, तो करंट लेवल पे बाय की हिदायत रहती है। 6130 का स्टॉप लॉस रहेगा और ऊपर में टारगेट 6430 के रहेंगे।
हम्म ठीक है। एल टी आई माइंडट्री आप बता रहे हैं, हेवल्स आप बता रहे हैं। कपिल, मैं एक चीज़ के लिए ना आपको बधाई दूंगा, लास्ट जो आपने ट्रेड दिया था, मेरे को लगता है कैस्ट्रॉल आपकी कॉल थी जितना मेरे को याद है। मेरी ना एक्चुअली एक कॉपी बदल गई है, इसलिए मैं वो पूरी तरह से रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, बट मेरे को लग रहा है कैस्ट्रॉल आपके ट्रेड है, आपका ही था ना फ्राइडे को कैस्ट्रॉल जो चला था आठ एक परसेंट?
जी, कैस्ट्रॉल की हमने बात की हुई थी।
यस, ठीक है, बहुत बढ़िया सर, बहुत ही शानदार कॉल। और मेरे को दोनों कॉल्स आपकी याद थी मेरे को, लेकिन कैस्ट्रॉल आठ परसेंट ऊपर था और ये रेयर चलता है। अगर आप देखेंगे ना तो आपको ये शेयर ऐसा नहीं है कि ये रोज़ नोटिस होगा, ये हफ्ते में महीने में चार पांच बार ऐसा होगा, ये आठ आठ परसेंट ऊपर आके रुक जाएगा, फिर से ठंडा हो जाएगा शेयर। लेकिन आपको बस वो टाइमिंग करनी होती है कि किस समय ये शेयर चलेगा, और उस समय आपने पकड़ लिया तो आपको महीने भर के पैसे एक ही दिन में देने की कैपेसिटी रखता है। और ये काम किया था कपिल जी ने। आपको फ्राइडे के सेशन में उनकी सेकंड ट्रेडिंग कॉल थी कैस्ट्रॉल लिमिटेड, तो ये उनका शेयर काफ़ी अच्छा चला, सात परसेंट, इसके लिए आपको बधाई। एल टी आई माइंडट्री और आज आपकी हेवल्स है, हमने सर नोट कर लिए हैं। किरण जी, आपके ट्रेड कौन से हैं sir? Good morning.
Very good morning everyone. <clears throat> So overall market का जिस तरह से स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं, स्टॉक स्पेसिफिक आइडियाज काफी सारे हैं और देर आर चांसेस के स्टॉक में जो अपवर्ड मोमेंटम है वो कंटिन्यू रहेगा। तो आज हमारे पास दो पिक है, एक है जुवारी एग्रोकेमिकल। यहाँ पे अगर आप डेली चार्ट देखोगे तो डेली चार्ट पे क्लियर cut double bottom pattern breakout, उसके बाद का जो रिटेस्टिंग होना था वो भी हो गया है। स्टॉक ने रिसेंट क्रैश के अंदर ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज का सपोर्ट लेके वापस वन एटी के ऊपर ट्रेड कर रहा है। कहीं ना कहीं लग रहा है कि यहाँ से भी एक अपसाइड बन सकती है। मोमेंटम इंडिकेटर भी काफी एक बुलिश जोन के अंदर ट्रेड कर रहे हैं। तो जुवारी एग्रोकेमिकल हम करंट मार्केट प्राइस से लॉन्ग करके जाएंगे, दो सौ तक के हमारे टारगेट रहेंगे और one eighty two as a stop loss हमें मेंटेन करना है। नेक्स्ट जो कॉल है वो हीरो मोटर कॉर्प है, ऑटो सेक्टर के अंदर से एक फ्लैग पैटर्न ब्रेकआउट आने के बाद पिछले दस दिन से स्टॉक एक रेंज के अंदर है, ऊपर में थर्टी नाइन को क्रॉस नहीं कर रहा था, नीचे में आप देखोगे तो थर्टी सेवन सेवेंटी का सपोर्ट था। तो कहीं ना कहीं लास्ट ट्रेडिंग सेशन में या तो लास्ट वीकली क्लोज थर्टी नाइन हंड्रेड के ऊपर आया है, कंफर्टेबली वॉल्यूम के साथ इसने क्लोज दिया है और कहीं ना कहीं अगर हम मोमेंटम इंडिकेटर देखें तो वहां पे भी पॉजिटिव डाइवर्जेंस है। सो एक मोमेंटम के हिसाब से हीरो मोटर कॉर्प हमें लग रहा है कि यहाँ से लॉन्ग करना चाहिए। ऊपर में चार हजार तक के हमारे टारगेट रहेंगे और उनचालीस सौ दस एज अ स्टॉप लॉस हम मेंटेन करेंगे। तो Hero Motor Corp and Zuari Agro आज के लिए हमारे दो बाई कॉल रहेंगे।
ठीक है, हीरो मोटोकॉर्प का डाटा भी काफ़ी अच्छा है और इस सीरीज़ के ना लास्ट में जब एक्सपायरी के आसपास खड़े हो तो हीरो मोटोकॉर्प काफ़ी अच्छा रोल प्ले करता है, क्योंकि इस सीरीज़ का एंड भी होता है, फिर होता क्या है ना सेल्स के नंबर भी आते हैं मंथ के स्टार्टिंग में, तो इसलिए इन दोनों का कॉम्बिनेशन ज़्यादातर ऑटो काउंटर्स में आपको दिखता है। और लास्ट की क्लोजिंग भी अच्छी है, करीब दो परसेंट ऊपर है। तो हीरो मोटोकॉर्प सर्किट ट्रेड काफ़ी अच्छा लग रहा है और जुआरी एग्रो कैश का एक काउंटर है, इस पर भी ध्यान रखिएगा। किरण जी के आज के दो ट्रेड हो गए और कपिल जी ने आज आपको बताया हेवल्स और एल टी आई माइंडट्री, तो चार सौदे अब तक बाय के हैं। अब वैशाली के पास चलते हैं और उनसे उनके जरा ट्रेडिंग कॉल्स ले लेते हैं। वैशाली, मेरे को याद है आपने विप्रो भी दिया था एक ट्रेड, वो छः सात परसेंट ऊपर है। मेरे को अच्छे से याद है कि आपकी दो ट्रेडिंग कॉल्स में से एक विप्रो था। आप ठीक है ना, ये फ्राइडे को था शायद, फ्राइडे या थर्सडे में से आप थे हमारे साथ, तो आपने विप्रो दिया था हमको।
एब्सोल्युटली, हाँ जी। सो, मैं आईटी सेक्टर से काफी टाइम
बहुत बहुत बधाई आपकी विप्रो की कॉल बहुत।
Thank you. So actually मैं IT
आपकी कॉल काफी जोरदार चली वैशाली और करीब छह परसेंट ऊपर जाके बंद हुआ विप्रो।
yes thank you. So actually मैं आईटी सेक्टर पे काफी बुलिश थी और इनफैक्ट हमने शुरुआत भी करी थी इन्फोसिस से uh, उस प्रीवियस वीक पे और इन्फोसिस ने भी एक मोमेंटम uh, शुरू कर दिया है। So Wipro I still continue to stay bullish. I think 465 cross करता है तो 480 का नेक्स्ट टारगेट है। सो लाइकवाइज मैं अब एचसीएल टेक पे मेरा ध्यान है। एचसीएल टेक आज मेरा एक रिकमेंडेशन है। फ्राइडे uh, में थोड़ा मोमेंटम शुरू हो चुका है, new round of momentum has begun. तो 1430 के स्टॉप लॉस के साथ 1500, 1520 का टारगेट। दूसरा है DLF. Actually property sector real, real, realty stocks में डीएलएफ ऑल्सो एक तेजी दिखा रहा है। सो डीएलएफ 715 है, 700 स्टॉप लॉस, 745 का टारगेट। और तीसरा मुझे जो सही लग रहा है वो सन टीवी, मोमेंटम काफी आ चुका है, अप ट्रेंड काफी स्ट्रांग है। तो सन टीवी में भी मेरा व्यू पॉजिटिव रहेगा, बट थोड़े डिक्लाइन की वेट करिए and look for a target of 745 to 755।
ठीक है, ऑलराइट, तो सारी ट्रेडिंग कॉल्स हमारे एक्सपर्ट्स की हमारे पास आ चुकी हैं। अब बढ़ते हैं आगे और शो में शामिल करते हैं इंपॉर्टेंट stocks एंड न्यूज। शरद लेकर आए हैं। शरद बताएँ कौन कौन से stocks हैं जिन पर नजर रखनी है आज?
जी बिल्कुल, सबसे पहले रिलायंस पे फोकस रखेंगे। यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंटली रिपोर्ट्स आ रही है कि जो मर्जर होने वाली है डिज्नी के साथ, वहाँ पे कंपनी ने एक नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट साइन कर लिया है। अगर डील के बारे में बात करें तो फरवरी में जो है ये डील की क्लोजर देखने मिल सकती है। और इस टोटल जो स्ट्रक्चरिंग में बात करें तो यहाँ पे रिलायंस की आर्म को लगभग 51% स्टेक रहेगा, जो कि मेजॉरिटी होती है। और ये दो तरीक़ा से वो ओन करेंगे, एक तो stocks रहेगा और एक कैश भी रहने वाला है। अब इसी तरह से जो है ये स्टेक की जो है बाय आउट होगी। दूसरा स्टॉक जो फोकस में रहेगा वो है इन्फोसिस, और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आया है। डेढ़ बिलियन डॉलर यानी कि लगभग 12,000 करोड़ का जो एक बड़ा ऑर्डर है वो रद्द कर दिया गया है। जो एक ग्लोबल एमएनसी कंपनी है उनके साथ इनका एक टाई अप होने वाला था। ऑफकोर्स याद रखिए ये 15 साल तक जो है आगे जाने वाला जो था पूरी कॉन्ट्रैक्ट थी, लेकिन टर्मिनेशन से जो है कंपनी ने अभी तक कुछ स्टेटमेंट नहीं दिया कि कोई फाइनेंशियल इंपैक्ट देखने मिल सकता है। तीसरा स्टॉक रहेगा पेटीएम, और यहाँ पे जो है रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि लगभग 1000 कर्मचारी जो इम्पैक्ट होने वाले हैं, ले ऑफ हो सकती है उनकी एआई ऑटोमेशन के लिए। और कंपनी के जो स्पोक्स पर्सन थे उन्होंने भी कहा है कि लगभग 10 से लेके 15% जो एम्प्लॉय कॉस्ट होती है उसमें जो है एक टाइप से कॉस्ट सेविंग या कॉस्ट रिडक्शन देखने मिल सकता है। तो ये जो है इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आने लगी है। जो एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती है उसके ऑटोमेशन के कारण जो है टेक स्टाफ या जो स्टाफ हो रही है वो अब कम हो रहा है और कॉस्टिंग जो होती है वो भी अब कम हो रही है। चौथा स्टॉक रहेगा विप्रो। यहाँ पे क्लैरिफिकेशन आई है, न्यूज़ फ्लोज चल रही थी कि संजय जलोना जो कि सीईओ और एमडी पहले रह चुके हैं एलटीआई इन्फोटेक को, वो ज्वाइन कर सकते थे विप्रो को, और विप्रो ने जो है ये सारे बात को जो है खारिज कर दिया है और एक क्लैरिफिकेशन निकाला है।
यूपीएल भी फोकस में रहेगा। अब यहाँ पे एक बड़ा अमाउंट ऑलमोस्ट 4200 करोड़ रेज करने वाले राइट्स इशू द्वारा। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसकी जो टोटल बोरोइंग्स है वो ऑलरेडी पैंतीस हज़ार करोड़ पे चल रही है और अगर ये पूरे राइट्स इशू ये खुद यूज़ करेंगे तो इनकी जो ओवरऑल डेट है, कर्ज है, वो लगभग 12 परसेंट गिर सकती है। तो यूपीएल भी ज़रूर अपने रडार में रखिएगा। अनंत राज एनसीआर के प्लेयर है रियल एस्टेट के, यहाँ पे इंपॉर्टेंट इनका एक अपडेट आया है। यहाँ पे वो अशोक एस्टेट की जो प्रोजेक्ट है वो दिसंबर 2025 में कंप्लीट होगी और जो बिरला न्यारा के साथ इनका जेवी है, यहाँ पे वो एक टाउनशिप लॉन्च करेंगे चार लॉन्चेस को लेके। और इम्पॉर्टेंटली जो डेटा सेंटर है जहाँ पे स्टॉक में री रेटिंग की बात चल रही है एनालिस्ट की, उन्होंने कहा है कि जो डेटा सेंटर कैपेसिटी है वो अगले चार साल में 2022 से लेकर 2026 के रेंज में लगभग 38 परसेंट सी का जो ग्रोथ का अनुमान लगा के बैठे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट छः stocks है जो आपके आज रडार में होने चाहिए और यहाँ पे मूवमेंट भी दिख सकता है।
विप्रो, यूपीएल, ये कुछ की stocks हुए जिन पर हम नजर रखेंगे आज। शरद, अब ये बताएँ प्राइमरी मार्केट में आज तीन बड़ी लिस्टिंग्स भी हैं, लिस्टिंग किस तरह की हो सकती हैं, कैसे सब्सक्रिप्शंस रहे हैं, क्या कुछ कंपाइल किया आपने?
जी बिल्कुल, अभी चार ट्रेडिंग सेशन बाकी है और आठ आईपीओ के लिस्टिंग होने वाले, उसमें से तीन लिस्टिंग जो है आज होने वाले और कल तीन और लिस्टिंग्स होंगे। तीन लिस्टिंग्स में बात करें तो सबसे पहला मुथूट माइक्रो फाइनेंस, ये फोकस रहेगा। आईपीओ प्राइस तो 291 है और जो सब्सक्रिप्शन लेवल्स है वो लगभग आप कह सकते हैं 12 गुना है, लेकिन जो ग्रे मार्केट प्रीमियम सजेस्ट कर रहे हैं वो 10 से 15 परसेंट का गेन्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यानी कि माइल्ड लिस्टिंग पॉजिटिव साइड में देखने मिल सकता है। वही अगर मोतीसन ज्वेलर्स की बात करें तो यहाँ पे आईपीओ प्राइस 55 रुपीज़ पर शेयर है और जो सब्सक्रिप्शन हुई है वो 173 Times पे हुई है और एक्सपेक्टेड है कि बम्पर लिस्टिंग हो सकता है, जहाँ पे ग्रे मार्केट प्रीमियम सजेस्ट कर रहे हैं 80 से लेके 120 परसेंट तक का जो ये रेंज आ रहा है आपका लिस्टिंग गेन्स को लेके। तीसरा स्टॉक या तीसरा कंपनी कहेंगे Suraj estate developers, IPO price तीन सौ साठ रुपये और जो सब्सक्रिप्शन आया है वो लगभग 17 गुना का है। अगर <clears throat> बात करें तो यहाँ पे फ्लैटिश या माइल्ड लिस्टिंग देखने मिल सकता है क्योंकि पाँच परसेंट का ग्रे मार्केट प्रीमियम है। तो दो कंपनी के जो है लगभग सपाट या माइल्ड लिस्टिंग गेन्स देखने मिल सकते हैं और एक कंपनी का जो है स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग देखने मिल सकता है।
ठीक है शरद, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. और आपने सारी चीज़ें अच्छे से नोटिस करवा दी हैं, एक तो आईपीओज वाला भी और दूसरे खबरों वाला भी। अब एक काम करें, खबरों के हिसाब से चलते हैं। एक तो बड़ा शेयर है रिलायंस इंडस्ट्रीज, उसको रिगार्डिंग जो खबर आ रही है कि वो डिज्नी वॉल्ट स्टार के साथ उन्होंने एक एग्रीमेंट किया है, नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट है ये, उसको साइन कर दिया है, तो सबसे बड़ा प्लेयर बनने जा रहा है भारत के अंदर मीडिया वेंचर्स का, और मीडिया का उन्हें को बल्कि एंटरटेनमेंट डिवीजन का भी होगा। और आपको ध्यान है कि ऐसी खबर कुछ कुछ जी और सोनी के साथ भी चल रही है, तो इन दोनों के टसल सी है, जी सोनी एक तरफ, डिज्नी और रिलायंस एक तरफ, तो एक ये दोनों का कॉम्बिनेशन पैरेलल पैरेलल चल रहा है। खैर ये नई चुनौतियाँ भी लेके आएगा और नया एंगल भी खोलेगा। और आज सन टीवी भी वैशाली ने दिया है, मेरे को लग रहा है इसका इम्पैक्ट भी आएगा, सन टीवी पे पॉजिटिव ही आएगा, क्योंकि हो सकता है आने वाले दिनों में सन टीवी भी कुछ इस तरह का वेंचर करे। एक कंसोलिडेशन का फेस चल रहा है पूरे मीडिया में। खैर एनी हाउ, रिलायंस इंडस्ट्रीज पे जरा ट्रेडिंग कॉल्स चेक करवा लेते हैं। एक बार कपिल आपसे शुरू करते हैं, आप जरा बताएँ रिलायंस इंडस्ट्रीज का ट्रेड, एक तो इस सीरीज वालों को रोल कर लेना अगली सीरीज में, और टारगेट स्टॉप लॉस का अगर पोजीशंस प्लस करनी है तो खबर पॉजिटिव है।
जी। रिलायंस का बेसिकली जो हम चार्ट का स्ट्रक्चर देखते हैं तो काफी पॉजिटिव ही रहा हुआ है और जब से स्टॉक ने 2460 के लेवल को पार किया हुआ है, स्टॉक का एक अच्छा सा एक स्ट्रक्चर पॉजिटिव हो गया है। अभी पिछले कुछ दिनों से माइल्ड हर्डल यहाँ पे हमें देखने मिल रहा है 2580 के लेवल के यहाँ पे, लेकिन जब भी आपका ट्रेंड पॉजिटिव में होता है तो तभी आपका ट्रेंड आपके रेजिस्टेंस आराम से टूट जाते हैं, तभी हमें सपोर्ट पे फोकस करना चाहिए। स्टॉक का मोमेंटम पॉजिटिव रहेगा जब तक वो 2520 के ऊपर सस्टेन करता है, और जैसे ही 2580 का लेवल हमें ऊपर में क्रॉस करने हुए देखने मिलता है तो ये हमारी एक एंट्री पॉइंट हो सकती है 2580 के लेवल के यहाँ पे, और 2520 का स्टॉप लॉस रह सकता है, और ऊपर में हमें 2620 के इमीडिएट रेजिस्टेंस देखने मिलते हैं। हालाँकि ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इतना किफायती नहीं है, लेकिन 2620 के ऊपर भी ये स्टॉक लांग सकता है। तो ओवरऑल स्ट्रक्चर इसका पॉजिटिव है, 2520 का स्टॉप लॉस रहना चाहिए।
ओके ठीक है, ये रिलायंस पे रिकमेंडेशन, जैसे जैसे रिकमेंडेशन आए ना आप वो लिखते भी रहिए अगर लिख पाएँ तो, नहीं तो कम से कम स्टैंपिंग करके बता दीजिएगा ताकि पता लग पाए कि इसमें बाय है सेल है क्या चीज़ है। ये बाय कॉल है, ऐसे नहीं तो फिर याद नहीं रहेगा आपको भी और हमको भी नहीं याद रहेगा। ये इसलिए एवी और वीडियो वाला कंसेप्ट है, ऑडियो वीडियो, ताकि लिखा भी जाए और सुना भी जाए। ठीक, आगे बढ़ते हैं। यूपीएल एक दूसरा शेयर लेके आते हैं आपकी स्क्रीन पर, जहां पर खबर यह है कि ये चार साढ़े चार हज़ार करोड़ रुपए जुटा रही है। कंपनी का टोटल डेट करीब पैंतीस सौ करोड़ रुपए के आसपास का है, पैंतीस हज़ार करोड़ का माफ़ कीजिए। अगर ये साढ़े चार हज़ार करोड़ रुपए जुटा लेते हैं तो करीब बारह परसेंट डेट कम हो जाएगा, ऐसा खबर मार्केट के अंदर चल रही है। और टिपिकली अगर ऐसा होता है, बोर्ड का अप्रूवल आया हुआ है, तो ये शेयर एक अच्छा मूवमेंट दे सकता है। ये 600 की टेरिटरी में जाने के लिए तैयार भी है क्या? वैशाली एक बार इसको जरा चेक करोगे यूपीएल को, ये एक सीरीज़ में कोई ऐसा नहीं है कि बहुत चला हुआ शेयर है, एक बार इसका मंथली भी दिखा देते हैं आपको। अब अभी क्या ये शेयर चल सकता है क्या अगली सीरीज में, क्योंकि चर्निंग का पार्ट केमिकल्स कंपनीज भी बनेंगी।
I definitely think so because आप मंथली चार्ट की भी बात करें तो एक क्रूशियल सपोर्ट पे है, लॉन्ग टर्म ट्रेंड काफी इंटैक्ट है और सपोर्ट पे रुका है। और डेली चार्ट पे देखेंगे तो 540 लेवल्स पे बॉटम आउट साइंस दिख रहे हैं और right now it is in the process higher bottom बनाने के लिए। सो 565 के स्टॉप लॉस के साथ ये स्टॉक अगर चलता है तो 600 620 के टारगेट्स आ सकते हैं। तो 565 इट्स uh, एक फेवरेबल रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी बन रहा है। 565 के स्टॉप लॉस के साथ ये खरीदा जा सकता है for a target of 600 620.
ठीक है, तो यूपीएल पर नजर जरूर रखें, रखें जनवरी सीरीज के लिए भी। कुछ और stocks भी डिस्कस करें, लेकिन उससे पहले एक बार आज की बड़ी ब्रोकिंग फर्म की रिपोर्ट्स भी ले आते हैं, वहां से भी कई सारे ट्रेड्स हमारे लिए निकलेंगे, उन्हें भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ फंडामेंटल एक्सपर्ट भी होंगे, लेकिन पहले ममाक्षी से बड़ी रिपोर्ट्स ले आते हैं शो में। ममाक्षी बताएं।
जी बिल्कुल, शुरुआत करते हैं हम बीईएल के साथ। हम देख रहे हैं कि सीएलएसए की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और इनके एक्सपेक्टेशंस है कि कंपनी अपनी एफ वाई ट्वेंटी फोर की ऑर्डर इनफ्लो गाइडेंस को बीट कर सकती है। इनफ्लोज इनफैक्ट करीब सात गुना बढ़े हैं ईयर टू डेट और गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी अच्छा पुश नज़र आ रहा है मेक इन इंडिया को लेकर। काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी अभी भी बाकी है और इनफैक्ट काफ़ी बड़े ऑर्डर्स के लिए कंपनी बिड करने वाली है। तो ओवरऑल इन फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए सीएलएसए ने बीईएल पर अपनी खरीदारी की राय को तो बरकरार रखा ही, मगर अपना टारगेट प्राइस बढ़ाकर दो सौ सात रुपये प्रति शेयर पर कर दिया है। इसके अलावा जे कुमार इंफ्रा भी फोकस में रहेगा। सीएलएसए का कहना है कि काफ़ी इनएक्सपेंसिव प्ले है ये, हाई ग्रोथ अर्बनाइजेशन केपेक्स को लेकर करीब दो बिलियन डॉलर का इनके पास बैकलॉग है और इनफैक्ट करीब two times top line growth post करने के लिए ये कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से प्लेस्ड है। और ओवरऑल इन फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए सीएलएसए ने जे कुमार इंफ्रा पर खरीदारी की राय को बरकरार रखा है और टारगेट प्राइस भी सिग्निफिकेंटली बढ़ाकर सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ प्रति शेयर पर कर दिया है। इंडिया मार्ट इंटरमेश अगला स्टॉक रहेगा हमारे रेडार पर। इक्विरस की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और उनका कहना है कि काफ़ी मजबूत लॉन्ग टर्म ग्रोथ के प्रॉस्पेक्ट्स नजर आ रहे हैं। सेवनटीन परसेंट का रेवेन्यू और ट्वेंटी टू परसेंट का ईबिटा कैगर भी इन्हें नजर आ रहा है एफ वाई ट्वेंटी थ्री से लेकर एफ वाई ट्वेंटी एट तक। और लार्जली ये जो ग्रोथ नजर आएगी वो सेल्स एफिशिएंसी और इकोनॉमीज ऑफ स्केल की वजह से नजर आ सकती है। तो इन फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए इक्विरस ने इंडिया मार्ट इंटरमेश पर लॉन्ग की राय के साथ कवरेज शुरू की है। इसके अलावा कैनफिन होम्स पर फोकस करेंगे। मॉर्गन स्टैनली का कहना है कि इक्रा ने अपनी लॉन्ग टर्म रेटिंग को अपग्रेड किया है काउंटर पर ट्रिपल ए पर। ये डेवलपमेंट काफ़ी पॉजिटिव है प्रॉफिटेबिलिटी के फ्रंट पर और इसके अलावा कॉस्ट ऑफ बोरोइंग्स भी कम हो पाएंगे। ओवरऑल ये जो लो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग्स है कंपनी यूज़ कर पाएगी लोअर यील्डिंग सेगमेंट्स को टारगेट करने के लिए और उनकी लोन ग्रोथ भी इसी की वजह से एक्सेलरेट हो सकती है। तो ओवरऑल इसी के चलते मॉर्गन स्टैनली ने अपनी ओवरवेट की राय को बरकरार रखा है कैनफिन होम्स पर। ऑयल एंड गैस सेक्टर भी फोकस में रहेगा। एमके का कहना है कि स्टॉक में काफ़ी अच्छा रनअप नजर आया है, मगर वैल्यूएशंस अभी भी काफ़ी इनएक्सपेंसिव नजर आ रहे हैं। स्टडी प्रोडक्शन ग्रोथ परसिस्ट करते हुए नजर आ रही है ऑयल इंडिया के लिए और ओवरऑल डिविडेंड यील्ड फ्रंट पर ओएनजीसी और ऑयल इंडिया भी काफ़ी अच्छी तरीके से प्लेस्ड है करीब फाइव से सिक्स परसेंट डिविडेंड यील्ड के लिए। ओवरऑल इन्होंने अब दोनों ही काउंटर्स ओएनजीसी और ऑयल इंडिया पर अपनी खरीदारी की राय को बरकरार रखा है और अपना टारगेट प्राइस बढ़ाया है। और आखिर में हम फोकस करेंगे केफिन टेक पर। स्पार्क कैपिटल की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और ये हाईलाइट कर रहे हैं कि pricing pressure M F R T A business में अभी भी थोड़ा है, मगर इसका इम्पैक्ट इंडस्ट्री के मुकाबले थोड़ा सा कम है कंपनी पर। कंपनी इशूअर सोल्यूशन में कंपनी मार्केट लीडरशिप एंजॉय कर रही है, हाई प्रॉफिटेबिलिटी एंजॉय कर रही है और उनका जो एआईएफ बिजनेस है ये इनका फास्टेस्ट ग्रोइंग सेगमेंट है। हालांकि अभी सिर्फ 4% ऑफ टोटल रेवेन्यू है। ओवरऑल रेवेन्यू करीब 13% और पैट करीब 18% कैगर से ग्रो हो सकता है एफ वाई ट्वेंटी थ्री से लेकर 26 तक। और इसी फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए स्पार्क कैपिटल ने केफिनटेक पर खरीदारी की राय के साथ कवरेज शुरू की है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया वमाक्षी ये सारी रिपोर्ट्स कंपाइल करके हमारे लिए लाने के लिए। इनमें से पॉसिबल ट्रेड्स भी डिस्कस करेंगे, लेकिन कुछ और ट्रेड्स जो हमें शरद अभी बता के गए थे उन पर बात करते हैं। इन्फोसिस पर आज कैसा इंपैक्ट आ सकता है, क्योंकि सितंबर, इसी सितंबर में कंपनी ने एक पैक्ट अनाउंस किया था इस ग्लोबल कंपनी के साथ, जिसके अब टर्मिनेट होने की बात हो रही है और ये लगभग 1.5 बिलियन डॉलर का है। एक बड़ी डील थी और बहुत बार क्योंकि जितनी भी आईटी कंपनीज हैं उनके लिए बड़ा बॉटलनेक यही था कि बड़ी लार्ज विन्स नहीं आ रही है, तो उसके बाद थोड़ी सेक्टर में stocks में मूव भी आई थी, लेकिन अगर कोई लार्ज विन वापस होने की बात होती है तो क्या इस पर नेगेटिव इंपैक्ट भी आ सकता है? एक बार कपिल से स्टॉक को समझते हैं। कपिल, ऑफकोर्स शुक्रवार तक का ही डेटा आपके पास होगा और ये ओवर द वीकेंड न्यूज आई है, लेकिन इस वक्त इन्फोसिस दिख कैसा रहा है?
टेक्निकली मैं इसकी पोजीशनिंग देखता हूँ तो just to share one particular data is that कि आईटी सेक्टर का ओवरऑल रुझान कुछ इस तरीके से रहा हुआ है कि दो साल की डाउनसाइड मोमेंटम है, दो साल की अपसाइड मोमेंटम, तो जो इसका डाउनवर्ड फेज था ओवरऑल वो कहाँ ना कहाँ पे खत्म होने आ रहा है और उसके अपवर्ड ट्रैजेक्टरी में देख रहा हूँ। इन्फोसिस के रिलेटेड मैं बात करूँ तो जो मैं एक आरएसआई का इंडिकेटर यूज करता हूँ और पिछले 20 सालों में उनकी एक्यूरेसी काफी अच्छी रही हुई कि जब भी ये स्टॉक अपने ओवरसोल्ड सिनेरियो में आया हुआ है मंथली चार्ट के आरएसआई पे, तभी हमें हमें एक अच्छे खासी रेंज अच्छा खासा एक मोमेंटम देखने मिली हुई है। तो ये जो अभी रिसेंट डेवलपमेंट हमने जो 20 सालों से जो चलती आ रही है वो हमने मई महीने में देखी हुई थी, उसके बाद में टाइम वाइज करेक्शन हुआ था, लेकिन स्टॉक प्राइस यहाँ से काफी अच्छी मोमेंट पे आ रहा है। और इमीडिएटली जो पिछले एक दो साल का जो फॉलिंग ट्रेंड लाइन थी मंथली चार्ट पे, वहां पे हमें ब्रेकआउट भी देखने मिला, तो काफी सही साइन है। और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव में जो भी कुछ इसमें नेगेटिविटी आती है तो स्टॉक प्राइस में ऑफकोर्स नेगेटिव रिएक्शन हमें देखने मिल सकते हैं, लेकिन वो मैं उसको बाय अपॉर्चुनिटी ही देखने देख रहा हूँ। और कोई बड़ा व्यू दर्शक मित्र रखते हैं तो इसको हम एक से दो साल तक फिर भी हम होल्ड कर सकते हैं। पूरे स्पेक्ट्रम में ये ये पर्टिकुलर सेक्टर है वो अभी इसके अपरन ड्यू मुझे लग रही है, तो टेक्निकली काफी अच्छी वेल पोजिशनिंग है। और इमीडिएटली शॉर्ट टर्म में भी ऊपर में टारगेट जो मैं इसके देख रहा हूँ तो 1620 के तक की अपसाइड पोटेंशियल स्टॉक की हो सकती है।
तो यानी आप कह रहे हैं यहाँ से आपको, क्योंकि आईटी में बाइंग भी है और आप 1620 टेक्निकल लेवल्स पर देख रहे हैं कि ऊपर जा सकता है, देखना होगा इस न्यूज़ का आज इंपैक्ट कैसा पड़ता है। लेकिन अगर आप इसे होल्ड करके रखना चाह रहे हैं तो ऊपर के लेवल 1600 के ऊपर आपको कपिल यार रिकमेंड कर रहे हैं। कुछ और stocks को भी डिस्कस करते हैं, उसमें से एक स्टॉक है जय जय कुमार इंफ्रा। इस पर सीएलएसए की एक रिपोर्ट आई है और टारगेट भी काफी बड़ा है। टारगेट इनफैक्ट डबल कर दिया, तीन सौ पचासी रुपए का टारगेट था पहले, अब 720 कर दिया और उसके पीछे बड़े रीजंस। और आप अगर इस स्टॉक की ट्रेजेक्ट्री को देखिए पिछले तीन महीने में जितने कॉन्ट्रैक्ट विन्स हुए हैं, इनफैक्ट अभी पीछे भी इनको एक बड़ा ऑर्डर इसी महीने के स्टार्ट में मिला था और इसी बात का ऑर्डर विन्स का ही बड़ा रीजन बताया सीएलएसए ने भी अपनी इस रिपोर्ट में। उन्होंने ये बात कही है 2024 बहुत अच्छा कंपनी के हो सकता है और मार्केट कैप बढ़ सकती है कंपनी की, बड़ा बैकलॉग जो कंपनी के पास था उसमें मूवमेंट आने की बात है। तो यहाँ से जय कुमार इंफ्रा के लिए जब डबल तक के टारगेट्स हैं तो क्या टेक्निकल्स भी सपोर्ट कर रहे हैं इसे? एक बार चेक कर लेते हैं ये आ, किरण के साथ। किरण, जय कुमार इंफ्रा के आप जरा हमें थोड़ा सा लॉन्ग टर्म चार्ट्स देखकर बताएँ कि कोई इसे होल्ड करता है तो किन लेवल्स के लिए एंटर करें इन पॉइंट पर।
हाँ, तो जयकुमार इंफ्रा की अगर हम बात करें तो स्टॉक ऑल टाइम हाई के ऊपर चल रहा है। साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो लास्ट टाइम जब 500 का लेवल आया था तब 2015 के अंदर आया था। उसके बाद से आप देखोगे 2015 से लेकर अब तक स्टॉक एक डाउनफॉलिंग चैनल के अंदर चल रहा था। तो वहाँ से क्लियर कट एक ब्रेकआउट है। मंथली चार्ट के ऊपर एक inverted head and shoulder pattern भी हमें देखने को मिल रहा है। सो ओवरऑल काफी स्ट्रॉन्ग पैटर्न है, डेफिनेटली बाय करके जाना चाहिए। मंथली चार्ट के ऊपर साथ साथ में एक फ्लैग पैटर्न भी है, तो कोई भी गिरावट आती है करंट मार्केट प्राइस से आप बाय कर सकते हो। 490 से लेके थ्री, सॉरी, 490 से लेके 450 एक इसका एक्यूमुलेशन जोन रहेगा। और नीचे में कहीं ना कहीं आप अगर लंबे समय के लिए देख रहे हो तो 300 के नीचे का आप स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए। जिस तरह के चार्ट पैटर्न है एटलीस्ट आप ऊपर में जिस तरह के चार्ट है 700 तक के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो। ये काफी लंबा समय के कॉल के लिए हम बात कर रहे हैं। तो 300 के स्टॉप लॉस से 700 के टारगेट के लिए definitely Jaikumar infra current market price से या कोई भी डिप आता है वहां पे लॉन्ग करना चाहिए।
हम्म एक खबर पेटीएम के रिगार्डिंग भी है, हालाँकि उसका बिजनेस से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली बिजनेस से ही लेना देना है। खबर यह है कि उन्होंने कुछ ले ऑफ किया है करीब 200-300 लोगों के आसपास का, और ये भी बता रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑटोमेशन की वजह से हमको ले ऑफ करना पड़ रहा है। ये चीज़ तो बहुत क्लियर है। अगर ये फिनटेक कंपनियाँ कर रही हैं तो फिर आईटी कंपनीज क्यों नहीं करेंगी भविष्य में, या फिर और कंपनीज क्यों नहीं करेंगी भविष्य में। तो ये इस, इस खबर से ये लेसन तो बहुत क्लियर है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत सारे लोगों को रिप्लेस करने जा रहा है। जो लोग काबिल होंगे सिर्फ वही सिस्टम में रहेंगे, नहीं तो काफ़ी हद तक रिप्लेसमेंट होगा। दूसरी पॉइंट, उन्होंने ना एक बात और कही है, वो ये कह रहे हैं कि हम ना इससे करीब 10 से 15% अपनी एम्प्लॉय कॉस्ट को कम कर देंगे। मेरे को इस पर डाउट है कि आप 10 से 15% एम्प्लॉय कॉस्ट को कैसे कम कर दोगे अगर आप थोड़े से लोगों को निकाल रहे हो। अच्छा, ज़्यादा भी लोगों को निकालोगे तो फिर 10 से 15% लोगों को निकाल रहे हो तो आप, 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 आप कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी मेंटेन रखोगे? मेरे को थोड़ा इस पर ना डाउट सा हो रहा है। चलिए कोई बात नहीं, फिर भी ये खबर वैसे तो प्राइस पे कुछ ज़्यादा असर नहीं डालेगी, लेकिन फिर भी इसका सेटअप चेक करवा लेते हैं एक बार। किरण आप ही चेक करके बताएँ, पेटीएम इसमें क्या करें? साढ़े छः सौ का रेट है करीब करीब पेटीएम का। मेरे हिसाब से खबर का ना ही पॉजिटिव ना ही नेगेटिव कुछ खास असर नहीं आएगा।
सो पेटीएम की अगर हम बात करें, रिसेंटली जो एक नेगेटिव न्यूज आई थी वहाँ से जो एक फॉल आया था, कहीं ना कहीं स्टॉक उसमें संभलने की कोशिश कर रहा है। 600 के आसपास उसका प्रीवियस रेजिस्टेंस था, उसको क्रॉस करने के बाद हमने देखा है कि ऊपर 950 तक की एक रैली दी थी। तो जब तक 600 का लेवल ब्रेक नहीं होता है, मेरे हिसाब से अभी एक्यूमुलेशन जोन के अंदर है, एक एक्सट्रीम ओवरसोल्ड टेरिटरी से स्टॉक निकलने की कोशिश कर रहा है। सो ओवरऑल चार्ट पैटर्न के हिसाब से देखें तो एक रेंज के अंदर है, जब तक 600 का लेवल नहीं तोड़ेगा तब तक यहाँ से कोई फ्रेश करेक्शंस एक्सपेक्टेड नहीं है। और ऊपर में जिस तरह के चार्ट है, जब तक ये 700 के ऊपर नहीं जाएगा तब तक इसमें और भी ऊपर के लेवल आने के चांसेस कम है। तो थोड़ा टाइम देना पड़ेगा स्टॉक को, 600 से 700 के बीच में कंसोलिडेट होगा। हाँ, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से कोई भी गिरावट आती है तो लेना चाहिए 600 के स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ।
ठीक है, देखिए आप ये इसको आप आयरनी बोलिए क्या कुछ भी बोल दीजिए, देखिए बैलेंस शीट पे कोई असर आएगा ना तुरंत तो मार्केट पे रिएक्शन आएगा बहुत तेज़। ये वही पेटीएम है जिसने कहा था कि हम अपने एक लाख के जो टिकट साइज़ वाले लोन है ना उस पर हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। बीस परसेंट टूट गया था, लेकिन जब 200-250 लोगों को निकालने की बात आ रही है तब इस शेयर इतना नहीं टूटेगा। आप कैसे भी समझ लीजिए, थोड़ा क्रूअल होता है कॉर्पोरेट कल्चर, तो मैं एक सीधी सीधी बात बोल रहा हूँ सबके सामने, तो इसलिए पेटीएम के शेयर पे कोई असर नहीं आना चाहिए आज, और ना ही आएगा, लग भी नहीं रहा कि आएगा। और वैसे भी किरण आपको ऑलरेडी बाइंग ऑन डिप्स बता चुके हैं, हमने बाकायदा स्टैम्प भी लगा दिए बाइंग ऑन डिप्स। अगर आ भी जाए ना गलती से तो फिलहाल इस रेंज में कुछ ज़्यादा लगता नहीं है कि ये इस खबर को कोई बहुत बड़ा बन जाएगा। ये आगे बढ़ते हैं। आज ना एमके ने भी रिपोर्ट निकाली और बड़ी टाइमली रिपोर्ट है, एनर्जी पैक को निकल निकल के आई है, जो ऑयल एंड गैस के रिगार्डिंग है। उन्होंने कहा कि हम ओएनजीसी पे मेंटेन बाय हैं, और आप देखिए टारगेट कैसे बढ़ा रहे हैं, 235 से 250। उन्होंने दूसरा शेयर भी बताया एक, ऑयल इंडिया। विशाली, दोनों शेयर्स जरा आप चेक कर लीजिए टेक्निकल, जब तक मैं लेवल्स बता देता हूँ ऑयल इंडिया के भी। वो कह रहे हैं कि ऑयल इंडिया पे भी हमारा मेंटेन बाय है, हम टारगेट इसका कर रहे हैं 370 से 445, यानी 45 रुपये इधर और 30, यानी कि 75 रुपये इन्होंने सीधा ऑयल इंडिया के बढ़ा दिए और करीब 15 रुपये इन्होंने ओएनजीसी के बढ़ाए हैं टारगेट प्राइस में, और मेंटेन बाय है ये, और रोज़ भर का रोल ओवर भी अच्छा है। विशाली, दोनों शेयर्स को जरा चेक कर लो, ऑयल इंडिया और ओएनजीसी। कहने को तो ओएनजीसी बड़ा भाई है, लेकिन प्राइस एक्शन छोटे में ज़्यादा हो सकता है।
तो I would actually agree, ONGC में इतना कुछ हो नहीं रहा है, but trend of course up trend चालू ही है। सो 190 के सपोर्ट के साथ ये कंसिडर कीजिए 220 to 25 to start with. Whereas oil India की बात करें तो ऑयल इंडिया में ऑलरेडी एक रनअप शुरू हो चुका है और हमने ये हमारे क्लाइंट्स को भी रेकमेंड किया है। एक्चुअली ब्रेकआउट आ चुका था राइट फ्रॉम 340 लेवल्स, सो तब से ये पिकअप हो ही चुका है और ट्रेडिंग टारगेट हमारे आ रहे हैं 400 की तरफ। सो वेरी लाइकली, बट अभी मैं बाय का रेकमेंड जरूर नहीं करूँगी बिकॉज रिस्क रिवॉर्ड सही नहीं बैठेगा। सो अराउंड 355 के सपोर्ट के साथ थोड़ा डिप आता है तो ये स्टॉक को जरूर नई बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए कंसिडर कर सकते हैं। Trading target 400 to 410।
ठीक है, ऑल इंडिया जो ऑलरेडी अच्छी मूव में है, इसे अब भी आप डिप्स पर मिलता है तो बाय करने की रिकमेंडेशन दे रही हैं। ठीक है, कुछ stocks को डिस्कस में डिटेल करते हैं। अभी हालांकि डिम्पी ने थोड़ा टच बेस किया यूपीएल को, लेकिन यूपीएल के जो राइट्स इशू के पीछे क्या एक इंटेंशन हो सकती है कंपनी की, ये हमें समझाने के लिए आशीषा हमारे साथ स्टूडियो में बनी है। आशीषा, यूपीएल एक बड़ा अंडर परफॉर्मर इस पूरे साल के लिए रहा है। Nifty और यूपीएल की परफॉर्मेंस को आप कंपेयर करें, अठारह परसेंट ऊपर था, ये लगभग बीस परसेंट नीचे था। राइट्स इशू किस लिए हो सकता है? क्या डेट रिडक्शन को लेकर हो सकता है? क्या आप इंपॉर्टेंट रिसर्च लेके आई है हमारे लिए?
जी हाँ, तो एनालिस्ट का मानना है कि डेट रिडक्शन के लिए फंड रेजिंग प्लान्स जो राइट्स इश्यू के द्वारा किए हैं वो यूज़ किए जा सकते हैं। तो फंड रेजिंग अप्रूव किया है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने। 4200 करोड़ का फंड रेजिंग है जो राइट्स इश्यू के द्वारा किया जाएगा। याद रखें प्रमोटर्स भी पार्टिसिपेट करेंगे इट्स राइट्स इट्स राइट्स इश्यू में। करीब करीब 1360 करोड़ राइट्स इश्यू प्रमोटर्स पार्टिसिपेट करेंगे और बैलेंस जो 2800 करोड़ है वो पब्लिक शेयर होल्डर्स के द्वारा रेस किए जाएंगे। याद रखें सेकेंड क्वार्टर के एंड में कंपनी ने क्लैरिफाई किया था कि कंपनी की ग्रॉस डेट जो करीब करीब 35,000 ऑड करोड़ के आसपास है वो आ, उन्होंने गाइडेंस दिया था कि 500 मिलियन डॉलर्स से ग्रॉस डेट कंपनी की कम हो सकती है मार्च के क्वार्टर तक। 500 मिलियन डॉलर्स यानी करीब करीब 4200 करोड़ के आसपास आती है। ग्रॉस डेट कंपनी की 35,000 और करोड़ के आसपास है। तो अगर ये 4200 करोड़ का राइट्स इश्यू डेट रिडक्शन के लिए यूज किया जाता है तो कंपनी की ग्रॉस डेट 12% से कम हो सकती है, जो एक बड़ा पॉजिटिव होगा स्टॉक के लिए। इसके अलावा कंपनी ने एफ वाई ट्वेंटी फोर की गाइडेंस भी घटाई थी सेकेंड क्वार्टर के एंड में। फर्स्ट क्वार्टर एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए कंपनी ने कहा कि 1 से 5% का रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिल सकता है और सेकंड क्वार्टर एफ वाई ट्वेंटी फोर में फ्लैट रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिल सकता है। और इसी गाइडेंस कट के चलते स्टॉक ने अंडर परफॉर्म भी किया है। ईयर टू डेट बेसिस पर कंपेयर करें तो Nifty में करीब करीब 18% का उछाल देखने को मिला है, लेकिन यूपीएल में 19% की गिरावट देखने को मिली है। तो बड़ा अंडर परफॉर्मर रहा है स्टॉक। कंपनी की डेट काफ़ी ऊंची है, कंपनी ने गाइडेंस घटाया है फुल ईयर एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए। तो कई रीजंस है जिसके चलते यूपीएल ने अंडर परफॉर्म किया है और एनालिस्ट का आउटलुक भी काफ़ी म्यूटेड है। हाँ, आज स्टॉक राइट्स इश्यू के द्वारा four hundred two, four thousand two hundred crore company raise करना चाहती है, जिसके चलते स्टॉक आज फोकस में रहेगा।
हम्म। आशीषा, ये आपने काफ़ी अच्छे से बताया और मैं एक चीज़ ना थोड़ा ऐड भी करूँगा। ये फर्स्ट एग्रोकेमिकल कंपनी है जिसने ना डाउ जोन्स के सस्टेनेबिलिटी इंडेक्स, जिसको डीजेएसआई कहते हैं, उसके अंदर पार्टिसिपेट किया हुआ है और एक ग्लोबल कंपनी है। अगर आप इसको चेक भी करेंगे ना आशीषा, इस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। अ, अगर ये इसका जो एक्सपोर्ट है ना वो बहुत ज़्यादा है। मेरे पास जितनी जानकारी है शायद करीब हंड्रेड कंट्रीज़ हैं जिस पे एक्सपोर्ट है। आशीषा, मेरे को एक बताएंगे कोई रिपोर्ट वगैरह आई है इस पे या रिसेंट कोई रिपोर्ट है यूपीएल पे?
सर रिसेंट रिपोर्ट्स तो नहीं है, वीक लास्ट ईयर है, लास्ट वीक है ट्रेडिंग ईयर का, तो उसके चलते सभी ब्रोकरेज हाउसेस में भी म्यूटेड एक्शन है, तो काफ़ी ब्रोकरेज रिपोर्ट्स नहीं है। बट जैसे आपने बताया कंपनी एक बड़ा एक्सपोर्टर है और क्योंकि कंपनी ने अपना आउटलुक घटाया है एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए, एक बड़ा ट्रिगर था जिसके चलते स्टॉक ने अंडर परफॉर्म किया। आज ऑफ कोर्स राइट्स इश्यू के चलते स्टॉक में एक्शन देखने को मिलेगा।
विशेष है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. ये बात ठीक है, छुट्टी के मूड में है तो हमारे को भी नहीं मिल पाएंगी रिपोर्ट जल्दी, लेकिन जब भी मिलेंगे ना तो एक बार हमको ज़रूर बताइएगा भी और नोटिस भी करवाइएगा, क्योंकि ये शेयर ना थोड़ा डीएनए चेंज करेगा अपने राइट इशू के साथ साथ ही। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आज आपने अच्छे से सारी चीज़ों को बताया। विनोद मोदी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विनोद जी, इसी शेयर से शुरू करें आपसे, यूपीएल पे आपकी रेटिंग, आपके target.
Very good morning Dimpy ji, Priyanka and all panelist.
Good morning sir.
Definitely UPL, UPL में हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ था। यूपीएल का ओवरऑल अगर देखें तो आउटलुक अभी हमें अभी भी लगता है पाँच या छह महीने आने वाले महीने में उतना बेहतर नहीं दिख रहा है, क्योंकि ग्लोबली भी देखें तो एग्रोकेमिकल सेगमेंट में जो आई मीन इन्वेंट्री का इश्यू तो वो अभी भी बना हुआ है। हमने लास्ट मंथ ही देखे थे जो ग्लोबल सबसे बड़ी आई मीन जो एग्रोकेमिकल कंपनी उनका भी आउटलुक जो उसने शेयर किया था वो काफी ठंडा आउटलुक था। तो मुझे लगता है बिजनेस पर्सपेक्टिव से अभी उतना बेहतर अभी एग्रोकेमिकल स्पेस दिखाई, दिखाई नहीं दे रही है, बट डेफिनेटली जिस हिसाब से राइट इशू लेके आ रहा है और चांसेस है कि जो बता रहा था कि 500 मिलियन डॉलर कम हो सकता है डेट लेवल पे, तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा पॉजिटिव फॉर्म दे सकता है ओवरऑल स्टॉक को। बट उसके बावजूद भी अगर देखें तो कंसिस्टेंटली मैनेजमेंट ने अपना गाइडेंस कम कट करता रहा है लास्ट क्वार्टर आफ्टर क्वार्टर अगर देखें तो, तो वो कहीं ना कहीं बताता है कि मैनेजमेंट खुद अभी अपने आई मीन ग्रोथ आउटलुक को लेके कहीं ना कहीं सर्टेन नहीं है। तो कंसिडरिंग एवरीथिंग मुझे लगता है कि जो आउटलुक हमारा जो है ये, ये कंपनी में जो ओवरऑल जो व्यू बनता है वो सॉर्ट ऑफ न्यूट्रल ही रहेगा। यस, वैल्यूएशन जो है लगभग अभी भी आठ नौ टाइम जो ट्रेड करता है वन ईयर फॉरवर्ड अर्निंग्स पे, मुझे लगता है कि वैल्यूएशन जो है वो कंफर्ट देता रहेगा। But overall investment point of view से मुझे लगता है कि थोड़ा सा वेट करना चाहिए ये कंपनी के लिए।
ठीक है, थोड़ा सा आप वेट करना चाहेंगे, वॉच करना चाहेंगे, ऑल राइट, ठीक है, वेल थॉट स्ट्रैटेजी विनोद। मॉर्निंग बड़ी बढ़ते आगे और अब हमारे साथ शो में uh, संजीव भसीन जी भी जुड़ गए हैं, उनसे भी बात करते हैं और आज उनकी भी स्ट्रैटेजी समझते हैं। Good morning Bhasin ji, last हफ्ता है साल का, दमदार कॉल्स आपने सारी साल दिए हैं, इस हफ्ते कौन सी नई कॉल्स ऐड हो रही है और मार्केट पे एक्शन कैसा देखने को मिल सकता है? क्या थोड़ा लल एक्शन हो सकता है? इंडेक्स ट्रेडर्स कैसे स्ट्रैटेजी बनाएं?
गुड मॉर्निंग प्रियंका, आपको, डिम्पी को और मैरी क्रिसमस और प्रोस्पेक्टिव हैप्पी न्यू ईयर।
मैरी क्रिसमस।
इससे अच्छा क्रिसमस क्या हो सकता है, न्यू ईयर क्या हो सकता है। साढ़े इक्कीस हजार पे पहुँच गए <laughs> जो शेयर आपके पास थे। तो मेरा लोगों को यही एडवाइस है, 2024 में टाइमिंग मत कीजिए, अच्छा पीएमएस ढूंढिए, अच्छा म्यूचुअल फंड दीजिए, अच्छा ब्रोकर ढूंढिए जो आपको इन्वेस्टेड रखे। सेक्टोरल रोटेशन रहती है Priyanka, but don't miss the woods for the trees. अभी शुरुआत है। Yes, the markets can be volatile on the back that we have run up quite a bit, लेकिन अभी भी मुझे लगता है share specific, stock specific action चलेगा। Index could be seeing a range. आज आप जैसे आपने कहा low volumes, holiday season and so on, और साढ़े इक्कीस हजार is a fair number also. दूसरी बात प्रियंका, मैं ये कहना चाहता हूं कि थोड़ा सा अपना bent of mind large caps पे तरफ कीजिए, जहां आपको सेफ्टी मिलेगी और पार्टिसिपेशन मिलेगी। ये नहीं कि वो रोज दौड़ेंगे। तो आज आपके लिए तीन पिक्स हैं इस महीने, इस, इस हफ्ते के लिए और अगले साल के लिए भी। मेरे को लगता है ये आउट परफॉर्मर्स होंगे। आप कहें तो मैं शुरू करूं।
बिल्कुल बताएं।
तो प्रियंका सबसे पहले जाइए विद अशोक लीलैंड। मैंने पहले भी कहा, I think it's the best proxy to the rising inventory of buses जो शॉर्टेज में थी। It's commercial vehicle is getting into more market share from Tata Motor, और उनका जो इंटरनल कम्युनिकेशन का व्हीकल था दोस्त, that is doing extremely well. साथ में their advent into EVs is gathering steam. और बस मार्केट में आप देख ही सकते हैं जितनी इंडिगो की बसेस हैं वो अशोक लीलैंड की हैं, and that bus structure of school, colleges, ये सब बहुत, uh, बहुत मोमेंटम कैरी कर रहा है। Nine percent year on year growth थी और मुझे लगता है आगे जाते हुए डबल डिजिट ग्रोथ आएगी from Ashok Leyland. In the auto space ये मेरे को बहुत पसंद है। 215 का पहला टारगेट है, लेकिन अगर आप इसको 2024 मार्च तक रखें तो 250 का भी टारगेट इसमें आएगा on the back of quarterly earning. दूसरा पिक है सबसे लार्जेस्ट बैंक आईसीआईसीआई बैंक। मुझे लगता है यहाँ सेफ्टी नंबर्स है, liability franchise is doing well, all their other arms are doing extremely well. As a holding company the discount is fairly high, और मुझे लगता है this can now take the mantle of Axis Bank at the price performance. साढ़े बारह सौ का टारगेट मुझे लगता है नियर टर्म के लिए 1030 जो ट्रेडर के लिए इस हफ्ते आना चाहिए, और 978 का स्टॉप लॉस। और तीसरा पिक है मेरा एक अंडर परफॉर्मिंग बैंक जो मुझे लगता है बहुत बढ़िया होएगा, DCB bank. DCB bank trades at 0.9 time price to book, जबकि आज की डेट में PSU banks are now trading 2 time price to book. DC bank, DCB bank के फाउंडर आगा खान ग्रुप है और उन्होंने अभी डिस्क्लोजर दिया 8 दिसंबर को they have taken a preferential allotment at 137 at a premium to the market price by infusing 88 crore. वो कह रहे हैं we are going to infuse more capital.
They are the third largest player as far as two wheeler auto goes, financing as far as agri and as far as gold loan goes. और जो मार्जिन में नेट इंटरेस्ट इनकम में थोड़ी मार्जिन में प्रेशर था, वो इसलिए था क्योंकि they are expanding more branches. मुझे लगता है for the retail investor DCB is a bank which can even double from here. तो अगले साल के लिए मेरा 200, 200 प्लस का टारगेट है और मैं सोचता हूं कि this is one of the best banks to be invested in as the ratios, the performance and the valuations are very much in favour of the investor.
ठीक है, इंटरेस्टिंग सर, आपके तीनों शेयर हैं। और मैं एक बात सर भसीन साहब आपको बोलना चाहूँगा, मैं काफ़ी दिनों से, इनफैक्ट दिन क्या छोड़िए, मैं तो काफ़ी सालों से आपको नोटिस कर रहा हूँ और मैं काफ़ी समय से आपसे कनेक्टेड भी हूँ। काफ़ी सारे लोग ना टेक्निकल एनालिस्ट होते हैं, कुछ लोग डेरिवेटिव एनालिस्ट होते हैं, कुछ लोग फंड एनालिस्ट होते हैं। तो भसीन जी डेरिवेटिव, टेक्निकल, फंडा ये तो है ही है। इसके अलावा ना एक मैं आज आपको और उपाधि देना चाहता हूँ सर, ये मेरी तरफ से बहुत छोटी सी उपाधि है। आप ना ग्राउंड चेक जो करते हैं ना उसको, वो बहुत ही शानदार होता है। मेरे को ध्यान है आपने अशोक लीलैंड परसों से बोलना शुरू किया, जब से आप तिरुपति बालाजी गए हैं, आपने एयरपोर्ट पे वो चीज़ नोटिस की कि बहुत सारी बसेस अशोक लीलैंड की वहाँ पे चल रही हैं। मैं अगर गलत हूँ तो आप मेरे को कहीं भी रोकिएगा सर। तो जो ये चेकिंग होती है ना ग्राउंड पे आके जो पता करते हैं आप, ये ना रेयर होता है और इसकी वेटेज बहुत अच्छी है। तो इसलिए डेरिवेटिव एनालिस्ट, फंडा, टेक वो तो अलग ही है, लेकिन जो ग्राउंड चेक वाला आपका एनालिसिस है ना, ये बहुत ज़बरदस्त रहता है। अच्छा भसीन साहब, एक छोटा सा पॉइंट मेरे को और पता करना था। आज ना मैंने आईजीएल दिया है, मेरे को ना सर टेक्निकली वो काफ़ी अब साउंड दिखा, आपका स्ट्रॉन्ग बेस बन चुका। आप तो खैर पहले से भी बता रहे हैं कि पॉलिसी का इम्पैक्ट अब ज़्यादा नहीं होगा, ख़त्म भी हो गया वो तो, अब वो चलेगा। एक बार सर आपकी रिकमेंडेशन उस पर वापस चाहिए आईजीएल पे, हमको टेक्निकली वो काफ़ी ठीक लगा, हमने चार्ट भी बनाया, आपकी स्क्रीन पे वो भी दिखाएंगे सर आपको। एक बार सर आपकी रिकमेंडेशन इस पे भी।
पहले तो डिम्पी जी थैंक यू, आपने बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट दिया, लेकिन इसमें और मैं ऐड कर दूं, पंजाबियां दी शान वखरी, ये प्रियंका भी कहेगी, आप भी कहेगी। <laughs> दूसरी बात, आप, आपने सही फरमाया, आईजीएल में all bad news got priced in at 382।
<laughs> वो तो है जी।
इसमें जो ओवर ओनरशिप थी from FIs and so on, इसका 450 से नीचे तो भाव बैठता ही नहीं है, चाहे आप जो भी if you hear the management they will tell you कि जो उनको कटौती आई है वो डीटीसी की बसेस से आएगी। इनफैक्ट दो हजार पन-, जो 2015 के बाद जो 10 साल की ऑलरेडी इश्यूज हो चुके हैं लाइसेंसेस फॉर 10 इयर्स, वो तो रिवर्सिबल ही नहीं है। और थर्डली वो दिल्ली नहीं एनसीआर और बियॉन्ड में एक्सपैंड कर रहे हैं। और आपको पता है सीएनजी के बिना तो it's a non, you can not even progress. I am very very positive on the stock, not only on the base of valuation and comfort, earnings, uh, margins and also expansion. I think 450 तो मिनिमम टारगेट है इसका, और आपने बहुत बढ़िया पकड़ा है कि ये 408 के ऊपर जो ये टेक्निकली क्लोज किया है, it's the highest in the last two and half three months. So thumbs up to you Dimpy for your research. 450 का टारगेट पूरा कायम है इस पे।
बिल्कुल sir, thank you very much sir. हम भी मोटा मोटी आज का टारगेट साढ़े चार सौ से चार सौ चालीस, चार सौ पचास तक का ही हमने भी रखा है और आपका जो एनालिसिस है वो हमारे काफ़ी काम आता है। हम भी गाहे बगाहे उसको चेक करते रहते हैं और बाद में जब भी लगता है आपके सामने हम आपका ही ज्ञान आपके सामने रख देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you very much. आज आपने समय निकाला, अच्छा लगा आपसे बातचीत करके और आप हेल्दी और वेल्दी रहें, अगला साल भी आपके लिए काफ़ी अच्छे से जाए। खैर आगे बढ़ते हैं, कुछ कुछ और शेयर्स भी हैं। एक दो शेयर जरा और चेक करते हैं, जरा टेक्निकल एनालिसिस में जरा स्पीड से चेक करूंगा और जल्दी जल्दी बताते जाएंगे। वैशाली आपके पास आ रहा हूं मैं जरा। वोल्टास आपको अगली सीरीज के लिए बेहतरीन शेयर लग रहा है क्या? मैं इस सीरीज को रोल भी करना चाहता हूं, अगली सीरीज के लिए खरीदना भी चाहता हूं। तो जिनके पास है और जिनके पास नहीं है, दोनों के लिए वोल्टास, हाँ ये क्या सही है?
So of course, I mean actually आप देखेंगे डेली चार्ट पे काफी रनअप है। सो जिनके पास नहीं है वो थोड़े डिक्लाइन की वेट करें और जिसके पास है लो लेवल से खरीदे, सो वो डेफिनेटली रोल ओवर कर सकते हैं, बिकॉज आई थिंक जिस तरह ये स्टॉक चल रहा है it is ready for a target of 1100 and perhaps higher. So मेरा ये व्यू काफी बुलिश है और वीकली चार्ट बहुत ही सपोर्ट कर रहा है ये व्यू को।
ठीक है, एक इसी तरह का शेयर मैं जरा कपिल से भी पता करता हूँ। कपिल, आरती इंडस्ट्रीज जिनके पास नहीं है उनको लेना चाहिए और जिनके पास है उनको कैरी करना चाहिए, क्या ये भी शेयर ठीक है अगली सीरीज के लिए? आरती इंडस्ट्रीज।
जी, मेरा भी यानी almost same kind of view रहेगा क्योंकि स्टॉक का मोमेंटम इतना नहीं है, पहली बार ही आया हुआ तो पहली बार में स्टॉक एकदम एक सलीके से ऊपर नहीं जाता, थोड़े से रिएक्शन आएंगे, तो जो फ्रेश बायर्स है वो थोड़ा सा वेट करें और जिनके पास ऑलरेडी होता है तो ये स्टॉक का मुझे आइडियल स्टॉप लॉस यहाँ पे कुछ 570 के यहाँ पे लगता है, तो 570 के स्टॉप लॉस से इस पर पॉजिटिव साइड ट्रेड कर सकते हैं और जो फ्रेश बायर्स होते हैं तो थोड़ा सा वेट करें डिप होने के लिए।
ये बात आरती इंडस्ट्रीज पे हो गई। एक और स्पेस को डिस्कस करते हैं जिसमें last week, last two weeks में काफी हैमरिंग रही है और वो है एनबीएफसी का स्पेस। लेकिन इस बीच आपको एक बात बता दें, नौ पचास पे आप आर के फोर्जिंग के सीएफओ और ईडी ललित खेतान से आज बात करेंगे। उन्होंने जो नई एक्विजिशन किया है उससे कंपनी को कितना फायदा होगा, इस पर डिटेल में बातचीत होगी। लेकिन coming back to NBFC space, क्योंकि एक जो इसमें हैमरिंग दिखी थी वो ये थी कि जो आरबीआई की रिपोर्ट आई थी एआईएफ पर कुछ क्रैकडाउन था एनबीएफसी के एक्सपोजर को लेकर, जिसके चलते कई stocks काफी टूटे। आईएफएल फाइनेंस जैसे स्टॉक देखें, एडलवाइज जैसे stocks देखें, पिरामल जैसे stocks देखें, इनमें बजाज फाइनेंस नहीं, आईएफएल फाइनेंस को लेकर आते हैं। इसमें अच्छी खासी हैमरिंग लास्ट वीक भी देखने को मिली है, लेकिन क्या आप ये टेक्निकली रीबाउंड करने के लिए तैयार हैं? एक बार इसका सेटअप भी समझते हैं। आप बताएंगे कपिल, क्या इनमें अब एक एंट्री के मौके ढूंढने चाहिए या फिर चार्ट्स अभी भी वीक है?
जी बिल्कुल, मींस आईआईएफएल का ओवरऑल स्ट्रक्चर काफी अच्छा था और प्रीवियस वीक में जो न्यूज आई थी उसकी वजह से काफी सारा स्टॉक में डिक्लाइनिंग मोमेंटम भी देखने मिला था on week on week basis पे।
बारह परसेंट की हमें गिरावट देखने मिली थी। लेकिन इस गिरावट की वजह से जो इसके डेली चार्ट के सपोर्ट लेवल थे या फिर काफी टाइम से स्टॉक की एक रेंज चलती थी नीचे में 550 ऊपर में 680, तो अपने लोअर बैंड के यहाँ पे आ गया है और यही लोअर बैंड के यहाँ पे जो उसकी 200 डेट की मूविंग एवरेज आती है वो भी कोइंसाइड करती है, तो काफी अच्छा सा एक सपोर्ट लेवल बनता है। लेकिन सपोर्ट लेवल हो जाने के बाद में हम थोड़ा सा एक रिबाउंड देखते हैं कि स्टॉक प्राइस पहले इंडिकेट करेगा हाँ हम यहाँ से ऊपर जाने के लिए तैयार है, तो मैं उसी चीज का एक वेट करूंगा और फाइव और आगे जाके जब ये स्टॉक रिबाउंड करता है तो मेरा 556 के स्टॉप लॉस से मैं इसमें एक ऊपर की चाल भी देखूंगा, बाय का व्यू भी रहेगा।
ओके, अभी नहीं बन पाया, लेकिन आप अभी भी लेवल्स का वॉच करेंगे एंट्री पॉइंट ढूंढने के लिए, ठीक है। ये तो बात हुई आईएफएल फाइनेंस की, लेकिन एनबीएफसी स्पेस में कैनफिन होम को एक बार डिस्कस करता है क्योंकि इस पे एक ब्रोकिंग फर्म का रिव्यू भी आया है और टारगेट भी उन्होंने बढ़ाया है, हज़ार रुपए का टारगेट दिया है। इससे पहले भी इकरा ने अपग्रेड किया इनकी लॉन्ग टर्म रेटिंग को और अब जो जो करंट व्यू है वो मॉर्गन स्टैनले का है, हज़ार रुपए का टारगेट यहाँ से। कैनफिन होम्स में क्या ये थोड़ा लुक्रेटिव स्पेस भी हो गया आप किरण, ज़्यादा मूव आई नहीं है इन स्पेसेस में, क्या यहाँ से एक रीबाउंड की एक्सपेक्टेशन है?
सो ओवरऑल अगर सेक्टर की हम बात करें तो डेफिनेटली काफी अरसे से एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है और सिमिलरली कैनफिन होम भी अगर आप देखोगे तो अपनी हंड्रेड टू अपनी hundred fifty and twenty days moving average के क्लस्टर के आसपास सपोर्ट कर रहा है। बीच में एक बार हमने डिस्कस किया था 780 के आसपास का ब्रेकआउट आया था, स्टॉक ऊपर में 840 तक गया, लेकिन वापस अपनी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से काफी अच्छा प्लेसमेंट है। डेफिनेटली करंट मार्केट प्राइस से या तो कोई भी गिरावट आती है, इनफैक्ट 750 तक तो हमें लॉन्ग करना चाहिए। एक पोजिशनल स्टॉप लॉस जो यहाँ मेंटेन करना है वो 720 का स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, जो उसकी twenty two hundred days moving average भी है। तो कहीं ना कहीं करंट मार्केट प्राइस से लॉन्ग करना चाहिए। 800 प्लस के टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, 720 का स्टॉप लॉस हमें मेंटेन करना रहेगा।
हम्म। विनोद मोदी, ये जो मेट्रोपॉलिसीज हैं या डॉक्टर लाल पैथ लैब है, ये इनके शेयर्स बढ़ते हैं जब, तो आप इसमें क्या चीज़ रीड करते हो? देखिए, और का तो ये समझ में आता है कि उनकी ऑर्डर बुक बढ़ गई, कईयों का ये समझ में आता है उन्होंने डेट कम कर दिया, कईयों का समझ में आता है कि बिजनेस ग्रोथ अच्छी है, लेकिन इन कंपनीज की तो ग्रोथ होना भी कई बार अच्छा साइन नहीं होता, क्योंकि ये मेडिकल से जुड़ी हुए हैं, ज़्यादा केसेस आ रहे हैं तो फिर ग्रोथ होगी, ज़्यादा केसेस नहीं आएंगे तो ग्रोथ भी नहीं होगी। तो जब ये शेयर बढ़ें या बढ़ रहे होते हैं तो आप चीज़ क्या चीज़ नोटिस करते हो? मैं तो इन शेयर्स को ढूंढते समय मेरे को तो मेरे से एनालिसिस ही नहीं हो पाता। आप बताइए सर, आप इसको कैसे रीड करते हो, क्या चीज़ नोटिस करते हो आप इसमें?
देखिए, ये, ये जो ओवरऑल सेगमेंट है मुझे लगता है काफी ज्यादा I mean highly competitive segment है, क्योंकि अभी भी इस, इस, इस सेगमेंट में देखें तो अनऑर्गेनाइज सेगमेंट का ये कंट्रीब्यूशन काफी ज्यादा होता है, जिसकी वजह से प्राइसिंग प्रेशर मुझे लगता है अभी भी दिखाई देता है, राइट। और एट द सेम टाइम जिस हिसाब से हॉस्पिटल्स ने अगर देखें, हॉस्पिटल्स ये सेगमेंट में you know entry करी है, उस, उसके वजह से भी stocks अगर देखें तो अभी कोविड के बाद का जो पीरियड आया है उसमें कंसिस्टेंटली अंडर परफॉर्म किया है। तो मुझे लगता है ये जो चीज है वो अभी भी दिखाई दे रही है। But yes, given the fact जिस हिसाब से अभी थोड़ा कोविड का वो कंसर्न ये सब चल रहा है, मुझे लगता है इसकी वजह से स्टॉक थोड़ा रिसेंटली थोड़ा सा एक्शन में दिखा था। But overall long term perspective से मुझे ये ओवरऑल स्पेस लगता है कि इसमें प्राइसिंग प्रेशर बना रहेगा और एट द सेम टाइम इसमें हमें वही कंपनी को देखना चाहिए जिसमें थोड़े से you know I mean जिनके overall you know market share ठीक ठाक है और जिसमें थोड़ा pricing pressure you know pricing power compare to other थोड़ा बेटर है। तो डेफिनेटली ये जो आप मेट्रोपोलिस ये सब बात कर रहे हैं, डॉक्टर लाल पाथ, ये थोड़ा सा बेटर लगता है कंपेयर टू अदर्स ये स्पेस में।
ठीक है, डन। एक शेयर मेरे को जरा और पता करना है, फिर हम नवरत्न शेयर की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। वो मैं जरा पता करता हूँ वैशाली से ही। वैशाली, आप जरा डाबर के चार्ट को देखेंगे। डाबर का ना मैंने अभी डिलीवरी वॉल्यूम चेक किया तो बहुत अच्छा डिलीवरी वॉल्यूम है, टिपिकली रहता है। गोदरेज कंज्यूमर्स का भी है, ऐसा नहीं कि गोदरेज सीपी का नहीं है, उसका भी है, लेकिन मेरे को डाबर का काफ़ी अच्छा लगा। तो आप जरा चार्ट देख के बताइए, इसमें कुछ प्राइस एक्शन हो सकता है क्या? डिलीवरी वॉल्यूम से तो ओके है शेयर।
टेक्निकली आई थिंक फिलहाल इट्स वेरी वेल प्लेस्ड. एक uh, 520 का सपोर्ट अच्छे से बना है और यहाँ से एक पिकअप आना चाहिए। सो आई वुड से 520 के सपोर्ट के साथ ये जरूर uh, खरीदा जा सकता है for a first for a trading target to start with 540, 545. फिर एक बार ये 545 को क्रॉस करता है तो फिर एक फर्दर कन्विक्शन आता है towards 560 and so on, but ये लेवल पे कंसिडर जरूर किया जा सकता है।
ठीक है, चलिए ये बात तो हुई डाबर पे, यानी कंजम्पशन लेड और specially mid cap, mid cap small cap consumption stocks जहां पर मूव आनी बाकी, क्योंकि लार्ज कैप्स काफी चलना शुरू हो गए थे, लेकिन एफएमसीजी के रोल ओवर इतने स्ट्रॉन्ग दिख नहीं रहे हैं, तो वॉच आउट करना होगा इस स्पेस को भी। आ, लेकिन मेटल पैक जिसमें अच्छी तेजी बनी हुई है, स्ट्रॉन्ग रोल ओवर है, आईटी मेटल ये दोनों सेक्टर्स थे जो थोड़े स्लगिश रहे, लेकिन अब इनमें मूव अच्छी है। सो मेटल पैक से यहाँ पर और फर्दर क्या ऐड हो सकता है? इनफैक्ट मेटल पैक को भी ले सकते हैं और सरकारी मेटल एंड माइनिंग कंपनियों को भी ले सकते हैं, वहां का सेटअप भी काफी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। इनफैक्ट NMDC को लेकर तो एक खबर भी है, अर्जेंटीना में इन्होंने पांच लिथियम ब्लॉक्स को लेकर इनके लिए पॉजिटिव न्यूज भी है। NMDC जैसे काउंटर्स जनवरी सीरीज के लिए रखे जा सकते हैं कपिल, क्या आप थोड़ा सा एफएनओ के डेरिवेटिव के एस्पेक्ट से भी बता सकते हैं?
जी, NMDC का मैं जो बेसिकली लिखता हूँ, टेक्निकली जो मैं देख रहा हूँ तो जो इसका काफी टाइम से 181 का जो एक रेजिस्टेंस था तो वीकली बेसिस पे बखूबी उसके ऊपर सस्टेन किया हुआ है। और डेली चार्ट में भी देखता हूँ तो जब भी कोई स्टॉक में रिट्रेसमेंट आते हैं तो कहाँ ना कहाँ पे 27 पीरियड के मूविंग एवरेज के यहाँ पे सपोर्ट लेके स्टॉक में हमें अच्छा खासा बाउंस देखने मिलता है और वही उसका नेक्स्ट अपसाइड मोमेंटम के लिए एक बेस बन जाता है। तो करंट पर्सपेक्टिव से 180 का जो उसका इमीडिएट लो बना था वो अभी नई तेजी के लिए उसका बेस बन गया है और 195 के ऊपर सस्टेन करता है तो उसके बाद में नेक्स्ट बेस्ट रेजिस्टेंस मुझे कहाँ ना कहाँ पे इसके देखने मिलते हैं, तकरीबन कहाँ ना कहाँ पे 207 से 210 तक के लेवल के लिए। तो ऑफकोर्स इस stock sector as a whole momentum में टेक्निकल स्ट्रक्चर भी काफी अच्छा है, तो इसको नेक्स्ट सीरीज के लिए रोल ओवर किया जा सकता है।
ओके, नेक्स्ट सीरीज के लिए आप रोल ओवर की राय NMDC पर देखते हैं।
जनवरी सीरीज के लिए। ठीक है, बढ़ते हैं आगे और अब शो में शामिल करते हैं हमारा खास सेगमेंट नौ के नवरत्न शेयर। शरद चुन के लाते हैं नौ खास stocks आपके लिए जिस पर आपको ध्यान रखना है। शरद बताएँ।
जी बिल्कुल, सबसे पहला स्टॉक रहेगा रिलायंस और यहाँ पे जो है रिपोर्ट्स आ रही है कि नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट जो डिज्नी के साथ है उन्होंने करार साइन कर लिया है। अब याद रखिए इनका 51% स्टेक जो है होल्डिंग होने वाला है और वन ऑफ द लार्जेस्ट जो है मीडिया कॉन्ग्लोमरेट्स बनेगी। और याद रखिए जो डील होने वाली है फरवरी 2024 को जो है कंप्लीट होगा। इन्फोसिस भी फोकस में रहेगा और उनका एक मास्टर एग्रीमेंट हुआ था, एक करार हुआ था ग्लोबल कंपनी के साथ, एमएनसी के साथ, जो लगभग डेढ़ बिलियन डॉलर्स यानी कि बारह हज़ार करोड़ का जो था ये और डील था। अब ये डील रद्द हो गई है, तो इसके कारण जो है थोड़ी सी नेगेटिव इम्पैक्ट स्टॉक में देखने मिल सकती है। पेटीएम भी फोकस में रहेगा। यहाँ पे रिपोर्ट्स आ रही है कि हज़ार से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ की जो है एक टाइप से छटनी हो सकती है क्योंकि एआई ऑटोमेशन आ रहा है। एआई ऑटोमेशन होता है आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और वहाँ के जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने कहा है कि लगभग 10 से लेके 15% जो एम्प्लॉय कॉस्ट होती है उस पर जो है गिरावट देखने मिलेगा। अब कंपनी के लिए, फाइनेंशियल्स के लिए तो ये बेहतर होगा ज़रूर, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड आ गया है कि एआई के ज़रिए अब ले ऑफ्स अनाउंस होना शुरू कर रहे हैं और आईबीएम में भी हाल ही में जो है बड़े-बड़े ग्लोबल प्लेयर्स ने भी ये कदम उठाया है। विप्रो की क्लैरिफिकेशन आई है जहाँ पे वो कह रहे हैं कि संजय जलोना जो है कंपनी को नहीं ज्वाइन करेंगे और एक टाइप से जो रूमर्स आए उन्हें वो डिनाई किए हैं। अब याद रखिए संजय जलोना जो है एल टी I Infotech के एम डी और सी ई ओ पहले रह चुके हैं और उसके कारण भी ये जो है इस न्यूज़ के बस के कारण लास्ट सेशन में भी स्टॉक में एक अच्छी उछाल 5% से ज़्यादा देखने मिली थी। यूपीएल की बात करें तो यहाँ पे राइट्स इशू के जो है अनाउंसमेंट आ गई है, लगभग 4200 करोड़ रुपीस वो रेज करने वाले हैं। करंट अगर आंकड़ों की बात करें तो टोटल बोरोइंग्स 35,000 करोड़ का है। उसमें से अगर ये सारा राइट्स इशू आ जाता है तो जो टोटल डेट है या जो कर्ज है वो लगभग 12% तक कंसोलिडेटेड बेसिस पे गिर जाता है। स्वान एनर्जी भी फोकस में रहेगा और यहाँ पे रिटेल इंटरेस्ट इसलिए बनी है क्योंकि ऑफकोर्स द कंपनी जो है इंसॉल्वेंसी से आई है और यहाँ पे इंपॉर्टेंट न्यूज़ फ्लो आ रहा है कि कंपनी फंड रेज जो है कंसिडर कर सकती है 28 दिसंबर के बोर्ड मीट में। सातवां स्टॉक रहेगा स्मॉल कैप कंपनी है अरमान फाइनेंशियल सर्विसेज। यहाँ पे 230 करोड़ रुपए जो है क्यूआईबी के जरिए जो है टोटल रेज हुई है और जो बड़े दिग्गज नाम सामने आ रहे हैं वो इंक्लूड करते हैं Sundaram mutual fund, White Oak, BofA, Societe Generale, दो, दो, दो तीन बड़े एफ आईज का भी नाम जो है इसमें जुड़ा है, तो स्टॉक में थोड़ी तेज़ी देखने मिल सकती है। आठवां सेगमेंट जो हमारा है वो है बिग बोल्ड ब्रोकरेज का जो स्टॉक है फोकस में वो रहने वाला है जे कुमार इंफ्रा। सीएलएसए की रिपोर्ट आई है, मेंटेन बाई रखा है लेकिन जो टारगेट प्राइस रखा है उसमें बढ़ोतरी देखने मिली है। पहले 385 था, अब ये बढ़ा के ऑलमोस्ट डबल तक जाके 720 कर दिया है सीएलएसए ने और वो कह रहे हैं कि कंपनी के वैल्यूएशंस अभी भी सस्ते हैं और जो अर्बनाइजेशन हो रही है स्पेशली मुंबई रीजन में उसका बेनिफिशियरी ये स्टॉक जो है देखने दे सकता है इन्वेस्टर्स को।
आखिरा, आखिरी स्टॉक जो रहेगा फोकस में वो रहने वाला है खबर, जो हमारा स्पेशल सेगमेंट है, यहाँ पे फोकस में रहेगा प्रवेग। अब यहाँ पे जो है लगभग 1600 करोड़ की ये स्मॉल कैप कंपनी है और यहाँ पे बज़ है कि अयोध्या में जो है वो एक दूसरा रिसोर्ट भी बनाने वाले हैं जो चौथे तिमाही में ही ऑपरेशनल हो जाएगा। पहला रिसोर्ट ऑलरेडी बना हुआ है और चैनल चेक सजेस्ट कर रहे हैं कि बहुत स्ट्रॉन्ग बुकिंग्स देखने मिल रही है जब जो अयोध्या में जो राम मंदिर की जो है लॉन्च होगी। तो इसमें जो है प्रवेग फोकस में रह सकता है आज दिन के ट्रेड में।
ओके, ऑल राइट शायद काफ़ी इंटरेस्टिंग आपने स्टॉक लिया है और तमाम सारी दूसरी न्यूज़ दोबारा से हमें हाईलाइट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो अरमान दो और गेस्ट एक्सपर्ट ऐड हुए हैं हमारे साथ, कुश है और साथ ही चंदन तापड़िया है। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है। आप पहले चले कुश से एक बार शुरू करते हैं। कुश, आप बताएं आज के ट्रेड्स क्या होंगे? मॉर्निंग।
जी हाँ Priyanka, very good morning to you and good morning to all the viewers. Well, देखिए ओवरऑल बायस यहाँ पे हमें पॉजिटिव लग रहा है and if you are taking predictions for early next year then 22,200 is where we see the Nifty headed, you know, perhaps in the first quarter of next year. Bank Nifty भी बायस हल्का सा यहाँ पे आप कह सकते हैं कि यू नो कंसोलिडेशन मोड में गया है, but I would still be, uh, you know, a buyer closer to uh, the you know, support levels, which is 47,000, 46,900 जो है इन लेवल्स के आसपास। अब स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन की बात करें तो दो stocks हैं। पहला है डीएलएफ। uh, एक चार पांच दिनों के कंसोलिडेशन के बाद फ्राइडे का जो मूव था वहां पे आप देखिए बहुत ही क्लियर ब्रेकआउट है, तो यहाँ पे 735, 750 के टारगेट्स के लिए बाय कर सकते हैं। 699 ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा। जो uh, मेरा दूसरा कॉल है वो है जीएनएफसी। थोड़ा वॉलेटाइल रहा है स्टॉक, बट जो ट्रेंड है ये फॉर श्योर इसका पॉजिटिव है, on the up, on the up है। अब डिक्लाइन के बाद स्टॉक ने फिर से एक अच्छा रिवाइवल अटेम्प्ट किया है और क्वाइट सक्सेसफुली 750, 775 के दो टारगेट्स के लिए इसमें अब भी एंट्री ली जा सकती है। 715 ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा।
सी और डीएलएफ, ये दो आपके ट्रेड्स हैं जो आपने यहाँ ऐड किए हैं। चंदन से भी बात करता है। चंदन, मॉर्निंग आपके ट्रेड्स क्या होंगे आज के?
गुड मॉर्निंग प्रियंका जी और सभी पैनलिस्ट।
मॉर्निंग।
मॉर्निंग ट्रेड की बात करें तो एक तो मैं काउंटर आईटी से लूंगा परसिस्टेंट सिस्टम। आईटी stocks में अच्छा खासा मोमेंटम पिछले कुछ दिनों से देखने को मिला है और Persistent one of the strongest counter है जहां पे आउट परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। वीकली चार्ट पे एक राइजिंग ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिला है, तो परसिस्टेंस पे खरीदारी की सलाह। इनफैक्ट डेली में भी पोल एंड फ्लेक का पैटर्न ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। सो 7285 के सपोर्ट से परसिस्टेंट सिस्टम खरीदारी की सलाह रहेगी, ऊपर में लगभग 7,700 तक के टारगेट। दूसरा ट्रेड रियल एस्टेट से देखेंगे डीएलएफ, काफी अच्छा प्राइस पैटर्न बना है, 710, 15 के ऊपर डिसाइसिवली होल्ड कर रहा है, लॉन्ग पे बिल्टअप यहाँ पे बने हुए हैं, तो ये मोमेंटम कंटिन्यू रहना चाहिए। 700 का सपोर्ट है ऊपर में 745 के टारगेट के लिए। परसिस्टेंट सिस्टम आईटी में, डीएलएफ रियल एस्टेट में दो प्रेफर्ड पिक यहाँ पे रहेगी।
परसिस्टेंट हो गया सर आपका चंदन जी, और डीएलएफ आपका भी है, कुश सर का भी है, वैशाली ने भी आज डीएलएफ दिया है। ऐसा क्या हो गया डीएलएफ के अंदर कि छः में से, इनफैक्ट छः भी क्यों, पाँच में से तीन मेहमानों ने डीएलएफ चुन लिया।
डीएलएफ जरा दिखाई तो स्क्रीन पर। यस, ये अभी आपको ना ओपनिंग के भाव दिख रहे हैं क्योंकि अब रेट फ्रीज हो गया ना, इसलिए जो भाव आपको दिख रहे हैं ये वो ओपनिंग के दिख रहे हैं, बट इसका क्लोज भी काफ़ी अच्छा है, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है। तो डीएलएफ आज ज़रूर ध्यान रखिएगा, ज़्यादातर एक्सपर्ट्स ने इसको आज नोटिस करवाया हुआ है, तो डीएलएफ हमारे लिस्ट में होगा। एक बार ज़रा पेटीएम दिखा सकते हैं, पेटीएम को स्क्रीन पर, वो ना ज़रा टूटना चाहिए ना ज़रा चलना चाहिए। और एक यूपीएल भी रखिएगा स्क्रीन पर, ज़रा जल्दी जल्दी दिखाइए। यस, पेटीएम, अब मान लीजिए दो सौ ढाई सौ लोग चले गए तो क्या फ़र्क पड़ा, कुछ भी नहीं, उल्टा एक रुपये ऊपर खुल रहा है। और यही उसने ये कहा कि मैंने लोन का मैं फोकस नहीं करूँगा, शेयर बीस परसेंट तोड़ दिया था यूपीएल। इसलिए बता रहा हूँ थोड़ा क्रूअल हो जाता है कई बार मामला। यूपीएल एक परसेंट ऊपर है, पाँच साढ़े पाँच रुपये की इसके अंदर भी मजबूती, खबर का इम्पैक्ट आपको दिखेगा। एक स्क्रीन पर मैं ज़रा तीन चार शेयर और बता देता हूँ, उसके बाद फिर हम ज़रा मेहमान से भी आइडिया ले लेंगे। अगर आज आप स्क्रीन चेक करेंगे ना तो आपको मैं ज़रा गिरते हुए शेयर दिखाता हूँ। विप्रो दिखाओ ज़रा स्क्रीन पर, विप्रो, इन्फोसिस, टीसीएस, टेक महिंद्रा और एक एचसीएल टेक भी। ये सारे के सारे शेयर आपको लाल निशान में दिखेंगे आज। ये सब के सब शेयर है। ये इंडेक्स के मैनेजमेंट का एक पार्ट है। आपने देखा होगा कि फ्राइडे के अंदर सारे आईटी कंपनीज तेज थे, लेकिन आज इंडाइसिस में आपको कमजोरी दिख रही है। एक बार जरा दिखाओ रोल ओवर के हिसाब से जो ऑटोस का रोल ओवर अच्छा है, दिखाओ आप जरा मारुति, आइशर मोटर, ये दोनों दिखाओ, और एक एम एंड एम भी दिखाओ आप स्क्रीन पर। एम एंड एम, मारुति और आइशर मोटर, ये जब एक्सपायरी आए ना तो ऐसी चीज़ों को ज़रूर चेक करना चाहिए, इससे आपको ना काफ़ी आइडिया लग जाएगा सेक्टोरियल चर्निंग का। तो आज शुरुआत में हो सकता है आईटी पार्टिसिपेट ना करे, तो आप अपना ज़्यादा दिमाग अभी शुरुआत में हो सकता है आईटी में ना लगाएं। उसमें एक परसिस्टेंट नाम की कंपनी है जो अभी चंदन जी ने दिया है, एक बार ज़रा वो स्क्रीन पे दिखाएंगे, परसिस्टेंट, उसको ज़रा फोकस करना। तो इसलिए ज़्यादा आईटी कंपनीज के साथ एक्सपेरिमेंट मत करना। ये आ गया एक रुपये ऊपर आज ओपनिंग में ही कर रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। अब जरा नेक्स्ट फिफ्टी वाले काउंटर्स के अंदर मैं जाके चेक करता हूँ और वहाँ से कोई ट्रेड पता करते हैं सर से। आज शुरुआत में ही वीबीएल और मैकडोनल्ड्स दोनों ही काफ़ी अच्छे से खुलेंगे। जरा वीबीएल वरुण बेवरेजेस दिखाएं एक से डेढ़ परसेंट, और इसके अलावा एक मैकडोनल्ड्स दिखाएं करीब दो परसेंट। खुश सर जरा चेक करना, वीबीएल और यूनाइटेड स्पिरिट्स ऐसे कॉम्बिनेशन डेडली है, लेकिन दोनों के शेयर्स चेक कर लो आप।
डिम्पी, देखिए अगर मैं सिर्फ रीसेंट सेटअप के हिसाब से देखूं तो वीबीएल में हो सकता है कि you know एक अच्छे से ब्रेकआउट के बाद जो कंसोलिडेशन चल रहा है ये थोड़े समय के लिए you know यहाँ पे कंटिन्यू रहे तो जिसका रिसेंट हाई बना था 1350 का, हो सकता है कि as a normal you know resistance act करे, तो यहाँ पे थोड़ा सा वॉचफुल रहे। एग्जिस्टिंग पोजीशन हो तो कोई दिक्कत नहीं है, stock on the whole up trend में है। 1350, 1375 के जो टारगेट्स हैं इसके लिए इसमें you know बिल्कुल बने रहे। अब जहां तक दूसरे स्टॉक की बात है मैकडॉवल्स, वेल यहाँ पे आप देखिए कंसोलिडेशन चल रहा है, लंबा कंसोलिडेशन चल रहा है विद पॉजिटिव बायस। 20 डे और 50 डे मूविंग एवरेज बहुत ही करीब है।
और वहीं सपोर्ट लेके स्टॉक बार बार रिबाउंड करते जा रहे हैं। तो मेरे हिसाब से एक पोजिशनल बेट है। अगर मान लीजिए किसी का you know एक से दो महीने का व्यू हो तो यहाँ पे एक फ्रेश एंट्री ली जा सकती है फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव. और जो दो नियर टर्म टारगेट्स निकल के आएँगे वो पहला है आपका यहाँ पे 1090 का, जिसके करीब तो मुझे लग रहा है यहाँ ओपनिंग ही हो सकती है। और उसके बाद अगर मैं देखूँ तो 1140 का जो लेवल है इसको आप अपना टारगेट बना के चलें। So overall VBL, sorry, you know McDowell's is a positional bet and VBL continue to hold the existing position. Fresh add करने के लिए थोड़ा सा वेट करें।
ठीक है, डन सर, एग्री, दोनों पे आपने अच्छे से बता दिया। अब मैं आपको ना थोड़ा कैटेगरी को छोटा करता हूँ, दो मिनट रह गए मार्केट ओपन होने में। आ, किरण जी जरा स्पीड से बताना, हाँ जल्दी जल्दी पूछता जाता हूँ आपसे। सर खुलते ही आरबीएल बैंक को प्लस कर लूँ? दो परसेंट ऊपर खुल रहा है, खुलते ही आरबीएल बैंक प्लस करूँ?
Yes, definitely RBL bank plus कर सकते हैं। अगर दो परसेंट ऊपर खुल रहा है इसका मतलब टू सेवेंटी, टू एटी के आसपास खुल रहेगा और खुला रहेगा, तो कहीं ना कहीं टू एटी के ऊपर डेफिनेटली मेरे हिसाब से लॉन्ग जाना चाहिए आरबीएल बैंक के अंदर। नीचे में जो स्टॉप लॉस हमें मेंटेन करना है वो टू सिक्सटी नाइन का मेंटेन करना है, तो कंडीशनल कॉल टू एटी के ऊपर लॉन्ग कीजिए, थ्री हंड्रेड का टारगेट।
एक चीज और बताइए, खुलते ही बालाजी अमाइंस को प्लस कर लूँ क्या सर? ये दो परसेंट ऊपर खुल रहा है, फोर्टी फोर रुपीज ऊपर, खुलते ही बालाजी अमाइंस को भी।
मेरे लिए ये
हाँ आपके लिए सर, आपके लिए है।
ओके, सो बालाजी अमाइंस की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे भी जिस तरह का ओवरऑल एक पैटर्न बन रहा है, 2400 के ऊपर अगर ये स्टॉक ओपन होता है तो इसमें लॉन्ग करके जाना चाहिए। एक मोमेंटम बेस्ड ट्रेड है ये, तो 2400 के ऊपर बालाजी अमाइंस लॉन्ग करें, 2380 का हम स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे और 2400 के ऊपर 2460, 2470 तक के टारगेट्स बालाजी अमाइंस में आ सकते हैं।
ठीक है, डन सर। तो आप शांति से ओपन होने देते हैं मार्केट को और कोई जल्दबाजी ना दिखाइएगा, ना ही जल्दबाजी करने का वीक है, ना ही लेवल्स है, ना ही कन्विक्शन है, इंडाइसिस है पॉजिटिव, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आपको कोई ऐसा ही नहीं कि भागा दौड़ी से आपको कोई काम करना है, ये यहीं रहेंगे। मेरे को नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ा मूव इसके अंदर इंडाइसिस में आपको दिखेगा। पंद्रह पॉइंट की हल्की सी बढ़त आपको दिख रही है आज। सेंसेक्स बिल्कुल फ्लैट खुलेगा, बैंक निफ्टी में भी कुछ खास बड़ा मोमेंटम है नहीं, वो भी रेंज का ही है। साढ़े चार सौ, साढ़े पाँच सौ रेजिस्टेंस एरिया, दो सौ सपोर्ट एरिया निफ्टी का। इसी के साथ आज जब मार्केट को ओपन कर रहे हैं, नए हफ्ते की शुरुआत, इस कैलेंडर ईयर का ही आखिरी हफ्ता भी होगा। तेरह सौ सत्तानवे एडवांसेस के साथ हमने ओपन किया, पहला पंद्रह के बाद सीधा सत्रह अट्ठारह पॉइंट, बैंक निफ्टी सिर्फ चौवालीस पॉइंट ऊपर है और सेंसेक्स सिर्फ चौबीस पॉइंट ऊपर है। ये सारे हज़ारों में इंडाइसिस हैं, लेकिन इन सब में सौ में भी बढ़त नहीं है। और अब आप देखेंगे निफ्टी वापस से लाल निशान में, सेंसेक्स ऑलमोस्ट सपाट और बैंक निफ्टी भी अपनी चौवालीस पॉइंट की मामूली सी बढ़त को भी खो चुका है। सबके आगे आप zero point zero zero सब जीरो पॉइंट जीरो जीरो देख रहे होंगे। तो शुरुआत तो बहुत ही फीकी है, बहुत ही ठंडी हुई है।
देखते हैं आगे क्या होता है। मैं आपको कई बार नोटिस करवा चुका हूं कि इसका सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों ही लग रहा है कि हफ्ते भर के लिए पक्के रहेंगे, टूटेंगे नहीं। सैंतालीस हजार bank Nifty का, इक्कीस हजार से इक्कीस हजार दो सौ Nifty का। आगे चेक करेंगे, अपॉर्चुनिटी होगी तो बता भी लेंगे आपके सामने। खैर जरा फिर देख लेते हैं टॉप काउंटर्स। आज पहले पहले Nifty के टॉप काउंटर्स पे आते हैं। उसमें यूपीएल आपको ऊपर दिखेगा, डेढ़ परसेंट आपको पता है, साढ़े चार हज़ार करोड़ रुपए खबर जुटा रहे हैं ये, इसकी रकम जुटा रहे हैं, इसकी खबर थी मार्केट में। टाटा स्टील आधा परसेंट ऊपर, एनटीपीसी एक्सपायरी शेयर, ओएनजीसी पे एमके की रिपोर्ट आई आधा परसेंट ऊपर, डिविस लैब स्ट्रक्चरली बढ़िया शेयर है, सीरीज में लेके जाना चाहिए, ये ऊपर। टाटा कंज्यूमर्स ऊपर, डिलीवरी डाटा 75% अराउंड है इसका, ये ऊपर। इसके अलावा आइशर ऊपर, Hero मोटोकॉर्प ऊपर। Hero मोटोकॉर्प आज की जो कॉल थी वो किरण जी की थी। इसके अलावा या, या अल्ट्राटेक सीमेंट ऊपर। तो आप इसमें ना वैसा शेयर्स नहीं देख पा रहे। अच्छा, रिलायंस भी, इसमें एक डील आई थी, आधा परसेंट ये भी ऊपर है। तो आप देख रहे होंगे कि जो जो stocks पे कहीं कहीं न्यूज़ है ना, या जो सेक्टोरियल चर्निंग का पार्ट है वो वापस से ऊपर आया। अब मैं ज़रा कमज़ोरी वाले शेयर्स भी दिखाता हूँ जो शुरुआत में कमज़ोर हैं। इन्फोसिस नीचे, टीसीएस नीचे, विप्रो नीचे, एचसीएल टेक नीचे, एलटीआई माइंडट्री नीचे, ये सारे के सारे शेयर लाल निशान में है। तो आज आपको आईटी का सपोर्ट नहीं है, नॉन आईटी वाला हिस्सा वापस ऊपर आ गया। तो नॉन आईटी का हिस्सा है तो बैंक होता है तो कंजम्पशन होता है, तो कंजम्पशन के ज़्यादातर शेयर आपको स्क्रीन पर दिखेंगे। खैर एनी हाउ, अब हम जरा नेक्स्ट 50 को और 100 वाले को भी चेक कर लेते हैं। वहाँ पर आपको शेयर्स बताता हूँ, फिर मैं मेहमानों से ओपनिंग के ट्रेड भी लूंगा, हीट मैप भी दिखाएंगे। बीईएल ऊपर, अदानी ग्रीन्स ऊपर, मैकडोनल्ड्स जिसके बारे में जिक्र हुआ था डेढ़ परसेंट ऊपर, एसआरएफ ऊपर, आईआरसीटीसी ऊपर। तो पक्के शेयर्स आपको ऊपर दिखेंगे। हीट मैप आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, आप देख पा रहे हैं यूपीएल, टाटा स्टील, ये थोड़ा ग्लोबल फैक्टर है। स्टील काउंटर्स में रोल ओवर काफ़ी अच्छा है और एनटीपीसी भी वगैरह भी ठीक है इस समय। तो ये आपको चल रहे हैं। नीचे आप जो लिस्ट देख पा रहे हैं चारों के चारों आईटी कंपनीज ही हैं, विप्रो, इन्फोसिस, एचसीएल टेक और टीसीएस। तो आज नॉन आईटी के सहारे आप अपना मार्केट को एक रेंज में काम करता हुआ देख पा रहे हैं, जो आपको स्क्रीन पे भी दिख रही है। ठीक है, आप प्रियंका से अब हम कनेक्ट करते हैं, वो आपको ओपनिंग के जो ट्रेड है ना वो पता करवा देती है मेहमानों से। प्रियंका।
चलिए ठीक है, तो मिड कैप में भी अगर आप देखें तो थोड़ा सा एक्शन जो कहीं ना कहीं केमिकल स्पेस से, मेटल स्पेस से, और आप वो stocks ऊपर देख रहे हैं जो पिछले हफ्ते पिटे पे थे। जेएसडब्ल्यू एनर्जी पूरे हफ्ते हैमर्ड रहा था, वहां पर दो ढाई परसेंट की मूव दिख रही है आपको। Interest rate sensitive space, fintech कंपनियां जो है, पीबी फिनटेक हो, डिलीवरी है, इनमें आपको बाइंग सेलिंग ओवर भी लगती है और आप पिछले हफ्ते से देख रहे हैं ये चल भी रहे हैं। यहाँ पर मूव है, दीपक नाइट्रेट जैसे कुछ काउंटर्स हैं वहां पर मूव है, और एल्यूमिनियम काउंटर्स, साथ ही mines related counter Hind copper जैसे जो पिछले हफ्ते बड़ी मूव के बाद आज वहां भी एक्सटेंडेड है, नालको जैसे काउंटर्स भी चल रहे हैं। तो मेटल्स में JSPL, national aluminium, Hind copper, ये कुछ stocks हैं जिन्हें आपको आज भी रडार पर रखना चाहिए। और फिर से आपको कुछ फार्मा, डायग्नोस्टिक, हॉस्पिटल काउंटर्स भी चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो जिन जिन stocks में स्ट्रेंथ लास्ट वीक थी On basis of a strong trigger वहां पर मूव आज भी एक्सटेंडेड दिख रही है। ओपनिंग ट्रेड्स अब समझते हैं। चंदन, आपके ओपनिंग ट्रेड्स क्या होंगे?
देखिए, मैंने बाकी दूसरे काउंटर बताए, बट मैं दो नॉन एफ एन stocks पे फोकस करना चाहता हूँ जहाँ पे मुझे बड़ा मुंह लग रहा है। एक रहेगा एनएलसी इंडिया, नेवेली लिग्नाइट की बात करें, क्योंकि कहीं ना कहीं सीपीएसई काउंटर ये वर्क करे तो 230 के आसपास अभी एनएलसी इंडिया है, खरीदारी की सलाह रहेगी। 223 का स्टॉप लॉस, 242 का टारगेट रहेगा। तो एक एनएलसी इंडिया काफी अच्छा लग रहा है, इसको आप यदि इंट्राडे प्ले करना तो इंट्राडे कर सकते हो, पोजिशनल लेना तो पोजीशन ले सकते हो। तो यहाँ पे लगभग दो सौ बयालीस पैंतालीस इंट्राडे के लिए, तीन सौ सवा तीन सौ पोजिशनल के लिए टारगेट रख रहे हैं। पहला ट्रेड एनएलसी इंडिया की तरफ रहेगा। दूसरा मैं फोकस करूंगा कल्याण ज्वेलर्स। कल्याण ज्वेलर्स आप देखोगे तो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव प्राइस पैटर्न बन रहा है, पिछले काफी दिनों का ब्रेकआउट यहाँ पे बन रहा है, तीन दिन से हायर लोज बन रहे हैं। सो 331 का सपोर्ट है, ऊपर में 355 के टारगेट के।
ठीक है, एनएलसी के आपने दोनों टारगेट दे दिया और कल्याण जूलर्स, जूलर्स के कई सारे प्राइमरी मार्केट से भी एक्शन है, आज भी आपको लिस्टिंग दिखनी है मोती सन्स की, और इसलिए आप इस स्पेस में, और ज्वेलरी काउंटर्स अच्छे खासे एक्यूमुलेटेड हुए हैं पिछले कुछ दो क्वार्टर्स में, और कल्याण ज्वेलर्स तो चला है। ठीक है, दूसरे ट्रेड्स भी ले लेते हैं। आपके क्या होंगे ओपनिंग ट्रेड्स किरण?
सो हमारी तरफ से बीईएमएल रहेगा ओपनिंग ट्रेड्स। जिस तरह का ओवरऑल सेटअप है, हमने देखा था कि दो लास्ट वीक में जो एक करेक्शन आया था, उस करेक्शंस में स्टॉक ने एक रीटेस्टिंग कर दिया था अपने जो ब्रेकआउट पैटर्न है। साथ ही साथ ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज के साथ जिस तरह से उसने सपोर्ट लेके रिबाउंड किया विथ वॉल्यूम, लग रहा है कि बीईएमएल में एक अच्छे खासा अपमूव यहाँ आना चाहिए। Overall stock all time high के आसपास ही ट्रेड कर रहा है, तो एक हाई रिस्क कॉल रहेगा, लेकिन ओवरऑल चार्ट सेटअप काफी स्ट्रॉन्ग है। सो बीईएमएल 2800 के ऊपर हम लॉन्ग करके जाएंगे। ओवरऑल जिस तरह का चार्ट पैटर्न है, 2900 तक के टारगेट्स रहेंगे और जो स्टॉप लॉस हमें मेंटेन करना है वो कहना है 2780 का स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। तो 2780 के स्टॉप लॉस से बीईएमएल हम लॉन्ग करेंगे 2900 के टारगेट के लिए।
ठीक है, भारत और मूवर्स आपको बीईएमएल में यहाँ ट्रेड पसंद आता है। चंदन, आपका ओपनिंग ट्रेड? सॉरी, चंदन से तो लिया, कपिल आपका ओपनिंग ट्रेड?
यहाँ पे ओपनिंग ट्रेड आईसीआईसीआई जीआई रहेगा। हमने काफी टाइम पहले एक इंश्योरेंस सेक्टर्स में एक मोमेंटम देखने मिली थी, इसके बाद में कूल ऑफ भी आ गया है, लेकिन अभी फ्रेश एक अपसाइड मोमेंटम पिक कर रहे हैं वैसा लग रहा है। तो आईसीआईसीआई जीआई अभी 1437 के लेवल के यहाँ पे चल रहा है, तो 1400 के लेवल के यहाँ का स्टॉप लॉस रहेगा और ऊपर में कहाँ ना कहाँ पे 1480 के हमें टारगेट देखने मिल सकते हैं।
सर लॉम्बार्ड में खरीदारी करेंगे कपिल, और कुश से भी समझ लेता है कि वो ओपनिंग ट्रेड कहाँ देख रहे हैं। कुश।
Well, uh, मैं एनएलसी इंडिया पे ही देने वाला था, बट चंदन ने ऑलरेडी मेंशन कर दिया है, तो आप उस पर मेरा प्लस वन लगा दीजिए। But now since he is already mentioned it, मैं एक दूसरा शेयर uh, दे देता हूँ, which is you know a relatively small ticket counter, which is Morepen Labs. इस स्टॉक में आप देखें बहुत ही बखूबी ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के साथ सपोर्ट लेके स्टॉक ने रिबाउंड किया था और फिर एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट आया है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से जो ये मोमेंटम है ये कंटिन्यू रहेगा। वॉल्यूम एक्शन पिछले एक से डेढ़ महीने में पिकअप हुआ है, प्राइस एक्शन में भी ट्रांसलेट हुआ है वो, और अभी भी इतने अच्छे मूव के बाद आप देखें तो ओवर हीटिंग टेरिटरी से काफी दूर है। सो मेरे हिसाब से मोरपेन लैब्स है एक स्टॉक जो इंट्राडे के लिहाज से भी लेना चाहे तो कंसिडर कर सकते हैं और पोजिशनली लेना चाहे तब भी इसमें एंट्री कर सकते हैं। नियर टर्म टारगेट्स इसमें 55 एंड 57 के रहेंगे और जो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा वो मैं लेके चलूंगा करीब 48 के पास।
ओके, मॉर्फिन लैब्स, ठीक है, तो सबके ओपनिंग ट्रेड्स हमारे पास आ चुके हैं। अब कुछ और ट्रेड्स भी डिस्कस करते हैं जो अब पहले पाँच मिनट में आपको ऊपर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, आज कहाँ कहाँ आपको बेटर चर्निंग दिख सकती है, कौन से stocks हैं जिनमें मूव है? अभी फिलहाल सेंसेक्स तो आप, Nifty तो आपको लगभग 40 पॉइंट्स की बढ़त के साथ ऊपर आया है थोड़ा सा, और bank Nifty में भी लगभग पचासी पॉइंट्स की बढ़त है। टाटा पैक से टाटा कंज्यूमर, टाटा स्टील दोनों में मूव है, यानी कंजम्पशन के stocks में टाटा कंज्यूमर काफी दिनों से स्ट्रॉन्ग चल रहा है और मेटल्स में टाटा स्टील जैसे काउंटर्स में भी अच्छी मूव है। ठीक है, लेकिन क्या एफएमसीजी पैक के साथ ही थोड़ा सा में बने रहना चाहिए? ब्रिटानिया, टाटा कंज्यूमर दोनों में अच्छी मूव है और इनफैक्ट आज फार्मा और हॉस्पिटल काउंटर्स भी पहले टॉप टेन में काफी सारे काउंटर्स आ रहे हैं, तो क्या थोड़ा सा डिफेंसिव की तरफ टिल्ट ज्यादा होना चाहिए क्या आज चंदन?
देखिए डिफेंसिव जा सकते हो, बट ऐसा कुछ नहीं है कि मार्केट की नेचर की वजह से कहीं ना कहीं आप देखोगे कि वापस जो सेक्टर रोटेशन में है, selective pharma, selective FMCG stocks में मूवमेंट आ रहा है। ब्रिटानिया बिल्कुल पॉजिटिव बायस है और स्लो एंड स्टडी यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला है। ब्रिटानिया खरीदारी की सलाह रखेंगे, इनफैक्ट पाँच हजार एक सौ पचास का सपोर्ट है ऊपर में लगभग चौपन सौ तक के टारगेट के लिए। उसके अलावा टाटा कंज्यूमर में एक बड़ा ब्रेकआउट दिया है और ये मंथली, वीकली और क्वार्टरली चार्ट पे ब्रेकआउट बना है, तो टाटा कंज्यूमर पे कंटिन्यूसली खरीदारी की सलाह इनफैक्ट पिछले तीन चार दिनों से हम रिकमेंड भी कर रहे हैं। नाइन एटी फाइव का सपोर्ट रहेगा, नाइन नाइन्टी का सपोर्ट रहेगा ऊपर में एक हजार चालीस तक के लिए। तो एफएमसीजी पे पॉजिटिव है, सब में ब्रेकआउट हुआ है, मार्केट मूड सेंटीमेंट पॉजिटिव है और कहीं ना कहीं न्यू हाई पे इन सब काउंटर पे ज्यादा फोकस हो रहा है, तो इस राइड को आपको रन करना चाहिए।
Hero moto कॉर्प करीब पौने दो परसेंट ऊपर आ चुका है। आज किरण की रिकमेंडेशन थी, किरण क्या अभी भी प्लस करना चाहिए या फिर जिनके पास ट्रेड है उनको और कैरी करना चाहिए? बिल्डअप भी ठीक है और प्राइस एक्शन भी अच्छा है, डेज हाई पे आ गए हम।
सो ओवरऑल Hero Moto की अगर हम बात करें तो हमारा जो टारगेट था चार हजार का इंटरडे का वो तो आ, आ चुका है, लेकिन मेरे हिसाब से करंट मार्केट प्राइस पे नया तो नहीं लेना चाहिए। नया अगर लेना है तो मेरे हिसाब से डिप की वेट कीजिए। Thirty nine eighty, thirty nine fifty के आसपास अगर डिप मिलता है तो वहां पे एक्यूमुलेट कीजिए। ओवरऑल जिस तरह के चार्ट पैटर्न है, अगर आप इंटरडे प्लेयर नहीं हो, आप शॉर्ट टर्म होल्ड कर सकते हो एक से दो महीने के लिए, तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली होल्ड करना चाहिए, क्योंकि जिस तरह के ओवरऑल चार्ट पैटर्न है आप फोर्टी टू हंड्रेड तक का टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो ऑलरेडी हमने ये हमारे इन्वेस्टर को और ट्रेडर्स को दिलाया हुआ है and we are expecting forty two hundred का target for shorter, shorter time frame, so definitely hold रखना चाहिए।
बहुत ही बढ़िया, आपका चार हज़ार वाले टारगेट के लिए आपको बहुत बधाई। आज खुलते ही जिसने प्लस किया है किरण की कॉल समझ के, तो आप ये सोचिए कि बाज़ार खुले हुए कितना समय हुआ, अभी दस मिनट भी पूरे नहीं हुए हैं और आपको करीब सत्तर रुपये का एक गेन आपको मिला है। ठीक है, मैं बोलता हूँ आपसे नहीं हुआ होगा सौदा पंच, तीस मिले होंगे, चलो तीस भी हटा दो, पंद्रह मिले होंगे, तो पंद्रह रुपये इंटू सौ शेयर भी लिए तो पंद्रह सौ रुपये की ओपनिंग ही आपको सीधा Hero Moto ने करवा दी।
तो कम से कम बूनी बट्टा जिसको हम कहते हैं ना, वो तो हो ही है आपका हीरो मोटोकॉर्प के साथ, किरण के स्ट्रेट के साथ। अच्छा, जहाँ पर अच्छी पोजीशनिंग बन रही है बट प्राइस एक्शन उतना स्ट्रांग नहीं है, क्या अगली सीरीज़ के लिए तैयार हो रहे हैं क्या वो शेयर? एक बार ज़रा मैं ये चंदन सर से पता करता हूँ। चंदन सर, एक ज़रा लॉरस लैब आप चेक करना, इस सीरीज़ के अंदर तीन परसेंट का ओआई एडिशन के साथ कुछ प्राइस एक्शन दिखा रहा है, ये अगली सीरीज़ में लेके जाने वाला शेयर है क्या? एक तो लॉरस लैब आप चेक करो, फिर एक शेयर और पता करूंगा आपसे।
बिल्कुल, सबसे पहले हम लॉरस लैब की बात करें तो इस काउंटर में पॉजिटिव मूव देखने को मिला है और इनफैक्ट पिछले कुछ दिनों से फार्मा रिलेटेड काउंटर में स्टॉक का स्ट्रॉन्ग स्विंग देखने को मिल रहा है। और लॉरस में अच्छी बात है कि बड़ा ब्रेकआउट आ रहा है, 415 420 इसका मल्टीपल हर्डल होता था, उस हर्डल के आसपास ये कामकाज कर रहा है, तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है सो होल्ड कर गया। तो 414 का स्टॉप लॉस रहेगा, ऊपर में 440 तक के टारगेट के।
ठीक है, एक शेयर जो मेरे को दूसरा पता करना था सर, वो दीपक नाइट्रेट है। एक बार जरा आप ही देखोगे, मैं इस सीरीज़ के अंदर रोल भी करूंगा, अगली सीरीज़ के अंदर सौदा प्लस भी करना चाहता हूँ। दीपक नाइट्रेट एक बार जरा इसको भी चेक कर लो चंदन जी आप, ये ढाई परसेंट ऊपर है, इसका बिल्डअप भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है।
बिल्कुल, मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट हुआ है, 22 महीनों का ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, 4-5% का ओपन इंटरेस्ट और कहीं ना कहीं केमिकल एक ऐसा सेक्टर है जो अंडर ओन्ड और अंडर परफॉर्म था, वहां पे अब शॉर्ट कवरिंग और फ्रेश लॉन्ग के बिल्टअप देखने को मिल रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं 2024 में मैन्युफैक्चरिंग थीम फोकस पर रहेगा, तो दीपक नाइट्रेट पे फोकस रहना चाहिए। खरीदारी की सलाह है, 2400 का सपोर्ट है, ऊपर में 2540 के टारगेट।
Alright, Deepak Nitrite, in fact fertiliser counters में कई सारे काउंटर्स जिनमें अच्छी मूव है। जुआरी ग्लोबल, आई थिंक आज किरण ने कॉल दी है, वहां पर भी आप देखें तो लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी दिख रही है। uh, आपके टारगेट्स क्या थे किरण, एक बार फिर से दोहराएंगे? अच्छा, किरण अभी हमारे साथ नहीं है, उनके साथ फिर से रीच करने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस बीच कैपिटल गुड्स के कुछ काउंटर्स हैं जिनमें अच्छी मूव आज भी बनी हुई है और इनफैक्ट एचबीएल पावर, इसे कुछ काफ़ी ट्रैक करते हैं। कुछ क्या टारगेट्स देखने चाहिए जिन्होंने लोअर लेवल्स पर इसमें एक एंट्री पॉइंट ढूंढ लिया?
तो देखिए, ये स्टॉक ट्रेडिंग के लिए तो है ही, बट मेरे हिसाब से पोजिशनली होल्ड करने के लिए ज्यादा यू नो फायदेमंद साबित हो सकता है ये। मेरे हिसाब से अगर कोई पोजिशनल व्यू लेके चल रहा है तो 500 is not a stretch for you know this stock. अच्छा खासा बेस बना के यू नो स्लोली ग्रेजुअली अगर हम देखें तो चलते जा रहा है। मेरे हिसाब से पोजिशनल टारगेट्स जो है ये 500 तक के भी लेके चल सकते हैं। स्टॉक में जो भी डिक्लाइंस आ रहे हैं इनमें भी आप देखें तो बाइंग आ रही है। कहीं भी रिसेंट पास में स्टॉक ने 20 डे मूविंग एवरेज को वायलेट नहीं किया है। So on the whole the stock is positive. 500 would be my positional target on this one. और अगर मैं एक पोजिशनल स्टॉप लॉस देखूं तो वो करीब 415, 425 के जो जोन्स हैं इसके बीच आता है।
एनएलसी इंडिया चंदन सर आपने थोड़ी देर पहले दिया था ना, बाकायदा साढ़े सात परसेंट ऊपर है। एक बार जरा दिखाना, चंदन सर ने आज कैश के शेयर्स भी आपके सामने साझा किए थे। एनएलसी इंडिया खुलते ही बहुत ज़बरदस्त मूवमेंट है, इनका ओपनिंग ट्रेड था एनएलसी इंडिया। चंदन सर आपका था ना आज एनएलसी इंडिया, ये साढ़े सात परसेंट ऊपर होगा सर, अभी और चल सकता है क्या शेयर, जरा चेक करना, आपका ही ट्रेड था आज का।
बिल्कुल काफी कन्विक्शन है इस काउंटर पे और इसी वजह से मैं एफएनओ छोड़ के इस काउंटर पे आ गया। पॉजिटिव व्यू है, इनफैक्ट इंट्राडे में किसी को यदि ट्रेड करना हुआ तो अच्छा मूव बना है, बट ओवरऑल मेरा यही सलाह है कि इसको आप डिले में रखें। आ, मैं इस स्टॉक को लगभग 170 165 से ट्रैक कर रहा हूँ और ऊपर में जो टारगेट है वो कहीं ना कहीं 280 से 300 तक के हैं। बढ़िया से इन बिटवीन इंट्राडे स्विंग आएंगे। सलाह यही रहेगी कोई भी डिप आता है खरीदें, जिनके पास है वो 225 का ट्रेल करें, 225 के ट्रेल से कहीं ना कहीं 250, 55 और फाइनली 280, 300 तक के टारगेट होने चाहिए। आपने जस्ट याद दिलाया तो मैं डिम्पी जी आपको बताऊं, गेल इंडिया एक हमारा प्रिफर्ड काउंटर है जो पिछले दो दिनों में हमने सजेस्ट किया था और आपको याद रहे कि वो स्टॉक एक सौ बयालीस से अब एक सौ तिरपन चौपन तक का मूवमेंट दिखाया। तो सेलेक्टिव जो एनर्जी, गैस, मेटल, माइनिंग वाले काउंटर में वहाँ थीम चल रहा है और इस थीम की वजह से हम इन सब काउंटर को सेलेक्ट किए।
नहीं सर मेरे को बिल्कुल याद है, और मैं आपको एक और चीज़ भी, आपको मैं ही आपका शेयर के लेवल्स भी याद दिलाता हूँ। सर आप फ्राइडे को हमारे शो में रहते हैं एफ एंड ओ में बारह बजे, उस समय इसके रेट थे करीब एक सौ सैंतालीस रुपये जब मैंने आपसे पता किया था। आपने मेरे को जो स्टॉप लॉस दिया था एक सौ बयालीस का दिया था, बाद में चल गया था और फिर हमने रिवाइज़ किया था, आपको ध्यान होगा सर एक सौ छियालीस रुपये का हमने स्टॉप लॉस लगाया था इसमें बाद में, और आपने टारगेट दिया था वन फिफ्टी फोर का। अब आपकी स्क्रीन पर वो वन फिफ्टी फोर गेल इंडिया आपको दिख रहा होगा। तो आप ना जब भी एक्सपर्ट्स को देखें उनके ट्रेड ना अच्छे कंफर्म पकड़े हुए शेयर होते हैं, उसमें तो आप ज़रूर रखें ध्यान। फ्राइडे को मिला था और गेल इंडिया के बारे में चंदन जी आपने अच्छे से नोटिस कराया, आपका टारगेट भी अचीव हुआ, इसके लिए बहुत बढ़िया। कैस्ट्रॉल इंडिया अभी भी नहीं रुक रहा कपिल, ये तो आपने अच्छा ट्रेड दिया था, आज भी तीन परसेंट ऊपर है। मेरे को जरा ये बताएंगे कैस्ट्रॉल इंडिया वाले प्रॉफिट बुक कर लें क्या, या अभी और राइड होगा इस पे और चलेगा ये शेयर?
उसमें थोड़ी सी और गुंजाइश लग रही है, 167 पे अभी चल रहा है, तो और भी उसकी अपसाइड मोमेंटम 173 के यहाँ तक रह सकती है, तो शॉर्ट टर्म में और भी उसको होल्ड कर सकते हैं 173 के लिए।
कैस्ट्रॉल की बात हुई, एक और स्पेस बैटरी काउंटर्स में भी अच्छी मूव है। इनफैक्ट आप देखें अमरा राजा बैटरीज, वहां पर भी स्ट्रॉन्ग मूव है। क्या डेरिवेटिव स्पेस में अमरा राजा या एक्साइड, एक्साइड को चुन सकते हैं क्या जनवरी के लिए कपिल?
जी, नहीं, अमर, अमरा जाके चार्ट का स्ट्रक्चर काफी अच्छे से रिबाउंड तो हो रहा है, लेकिन एक्साइड इंडस्ट्रीज हमेशा इस स्टॉक को लीड किया हुआ है, तो मुझे यहाँ पे चार्ट का स्ट्रक्चर एक्साइड इंडस्ट्रीज का बुलिश कंटिन्यूएशन लग रहा है, और जबकि अमरा राजा का बुलिश रिवर्सल पैटर्न देखने मिल रहा है। लेकिन ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से हम बुलिश कंटिन्यूएशन पैटर्न जो एक्साइड इंडस्ट्रीज में हमें देखने मिला है तो उसके साथ जाते हैं। तो स्टॉक प्राइस पिछले कुछ दिनों से एक रेंज में ही चला है, लेकिन अच्छी बात यह है कि अपनी लोअर बैंड ऑफ रेंज के यहाँ पे स्टॉक प्राइस फिर से ऊपर पिक कर रहा है, तो के लेवल अभी चल रहे हैं, तो उसके जो upper band of consolidation patch है वो कहाँ से कहाँ पे 307 तक का मुझे देखने मिल रही है, तो इतना मूव 307 तक वो चेस कर सकता है।
कुछ काफ़ी दिनों से हम देख रहे हैं कि केमिकल के डेरिवेटिव स्पेस के नहीं, कैश के भी छोटे काउंटर्स भी काफ़ी चल रहे हैं, उनमें कोई आप स्टॉक ऐड करना चाहेंगे? आज भी आप देखें तो बालाजी अमाइंस जैसे काउंटर्स मिक्स है, सारा मिक्स सेट ऑफ काउंटर्स है, डेरिवेटिव भी और साथ ही कैश भी। अल्काइल अमाइंस भी चल रहा है, हिमाद्री केमिकल्स भी चल रहा है। कोई काउंटर जहां एक अच्छा एंट्री पॉइंट आपको दिखता हो?
वेल, तो पहले मैं एक अपडेट दीपक नाइट्राइट पे दे दूं। मैं जानता हूं डिम्पी ने ऑलरेडी वो क्वेश्चन पूछ लिया है। फ्राइडे को हमारा एक कॉल था two two three three five and two three nine zero के टारगेट्स के लिए। फ्राइडे को ही टारगेट अचीव हुए हैं और यहाँ पे और अपसाइड मोमेंटम you know अभी भी जारी है। तो मेरी सलाह रहेगी कि यहाँ पे बिल्कुल you know अभी भी बने रहें, अपना जो स्टॉप लॉस है उसको ऊपर की तरफ मूव कर दें, but otherwise there is still a lot of steam left in this. Deepak Nitrite में अभी बने रहें। अब जो आपने नाम मेंशन किए उनमें से अगर मैं क्विक ग्लांस करूं तो मुझे स्ट्रेंथ के हिसाब से बालाजी अमाइंस ही लग रहा है कि यहाँ से और स्ट्रेंथ दिखा सकता है। यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टॉक वॉलेटाइल रहा है, तो हो सकता है स्टॉप लॉस आपको अपना थोड़ा सा डीप लेके चलना पड़े, बट ओवरऑल सेटअप अगर हम इसका देखें तो जो ब्रेकआउट आया था इसमें करीब 10 से 15 दिन पहले, उसके बाद से स्टॉक में एक you know up trend जो है ये रिज्यूम हुआ है। अब इसका एक नियर टर्म रेजिस्टेंस जोन था विच इज 2450 का, आज उसके ऊपर सस्टेन कर रहा है, ट्रेड कर रहा है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जो नेक्स्ट टारगेट्स हैं ये आएंगे 2560 के एंड then beyond that 2660 के जो दो लेवल्स हैं ये एज अ टारगेट एक्ट करेंगे। तो इसमें एक फ्रेश एंट्री अभी भी ली जा सकती है, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट है। जैसा मैंने बताया स्टॉप लॉस थोड़ा सा डीप लेके चलना पड़ेगा, तो 2390, 2380 के जो जोन्स हैं यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लेके चले।
हम्म, इंटरेस्टिंग। कुश, आपने दोनों शेयर्स मेरे पकड़ के बता दिए। पहला तो बालाजी अमाइंस, आज हमने सुबह ही बात पूछी थी कि खुलते ही प्लस कर लें क्या, किरण से मैंने पता किया था, किरण से हमने दो शेयर पता किए थे एक्चुअली, उसमें से दूसरा बालाजी अमाइंस था। उन्होंने कहा हाँ खुलते प्लस कर लो। तो खुलते प्लस करने का बेनिफिट ये है कि आप साढ़े चार परसेंट की गेन में हो, ठीक है, एक सौ दस में से नहीं आए होंगे, पचास रुपये आए, तीस रुपये आए, बीस रुपये आए, कुछ तो आया एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट आपने जो दीपक नाइट्रेट वाला बताया, बहुत ही शानदार। मैं उल्टा इनफैक्ट आपको बधाई देने जा रहा था, आपने खुद ही इस चीज़ को नोटिस भी करवा दिया, दीपक नाइट्रेट। और मैंने थोड़ी देर पहले ही चंदन जी से भी उस शेयर के बारे में जिक्र किया, उन्होंने भी कहा कि हाँ ये शेयर अच्छा है, ब्रेकआउट कर चुका है, ये शेयर अच्छा चलना चाहिए आगे। आगे बढ़े, ऐसी कुछ एक और शेयर भी है लिस्ट में, जहां पर शुरुआती डेरिवेटिव डाटा ठीक बन रहा है। मैं एक्चुअली डेरिवेटिव्स के कॉल इसलिए रहा हूँ। एक बार जरा आप लॉरस लैब दिखाएंगे, थोड़ी देर पहले चंदन सर से बात हुई थी लॉरस लैब, उन्होंने कहा था हाँ ठीक है फार्मा के सिलेक्टिव शेयर्स आप पकड़ना, साढ़े तीन परसेंट ऊपर। चंदन सर से पूछने के बाद सीधा डेढ़ परसेंट ऊपर ही शेयर ऊपर आ गया। तो आपको ना सिलेक्टिव हो, मजा आएगा आपको बता रहा हूँ इस डल मार्केट में। अब एक बार जरा Nifty bank Nifty दिखाओ, आप दिखाइए एक बार जरा Nifty और bank Nifty को, आपको दिखेगा इस समय की सिचुएशन क्या है।
स्क्रीन पे लेके आई Nifty और bank Nifty को। पंद्रह पॉइंट खुले कहाँ पे थे? पंद्रह पॉइंट पे। यही रखेगा आपको इंडाइसिस। लेकिन अब आप stocks देखो तो पाँच शेयर की बधाइयाँ तो हम एक्सचेंज कर चुके हैं ऑलरेडी शुरुआत में ही, चंदन जी के साथ भी 154 तो उसके अंदर भी आ गया, गेल के अंदर जो कि स्लो मूवर माना जाता है। अच्छा, इंडिया विक्स साढ़े चौदह पार हो गया ये ये टिपिकली एक्सपायरी की वजह से भी हो रहा है, साढ़े छः परसेंट जो आज का राइज है, बट क्योंकि रेंज का ब्रेकआउट, रेंज का ब्रेकडाउन ऐसा कुछ दिख नहीं रहा अभी तक, तो रिदम काफ़ी पॉजिटिव है। चार इंटू तीन एक सौ बीस शेयर होने चाहिए थे, एक सौ चौंतीस शेयर ऊपर है, तो ठीक है, ये रेशियो भी ठीक चल रहा है हमारा कि ये मार्केट को अभी गिरने नहीं देगा, तो बाजार चल जाएगा ऐसा लगता नहीं, बाजार गिर जाएगा ऐसा भी नहीं लगता। विक्स और एडवांस डिक्लाइन आमने सामने खड़े हैं। अब जरा कुछ एक और शेयर प्लस करते हुए जरा चेक करवाता हूँ मैं आपके स्क्रीन पे। एक बार जरा आरती इंडस्ट्रीज भी दिखाओ, आप दिखाओ एक बार जरा आरती इंडस्ट्रीज भी, और एक बार जरा गेल भी दिखाना वापस से, गेल भी दिखाओ और आरती इंडस्ट्रीज भी दिखाओ। आरती इंडस्ट्रीज कपिल आपको ध्यान होगा, मैंने थोड़ी देर पहले आपसे पता किया था आरती इंडस्ट्रीज के बारे में, चंदन सर से पता किया था। चंदन सर आपका गेल एक सौ छप्पन का हो गया सर, अभी एक सौ तिरपन कुछ रुपए का था, अभी एक सौ छप्पन हो गया, तीन परसेंट ऊपर है सर। सर एक और शेयर मेरे को जरा देख के बताइए चंदन जी, वो है कॉनकोर कंटेनर कॉरपोरेशन, क्या ये हज़ार की तरफ जाने वाला शेयर है क्या सर? जरा इसको भी जरा चेक कीजिए आप।
बिल्कुल डिम्पी, देखिए हम पूरे सीपीएसई इंडेक्स पे पॉजिटिव है, जितने भी सीपीएसई यानी सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस उन सब में बड़ा मूवमेंट है। निफ्टी सीपीएसई का चार्ट देख ले और सारे सेक्टर को देख ले। सीपीएसई हम तीन भागों में विभाजित करेंगे, एक रहेगा रेलवे, दूसरा रहेगा आपका बैंक और तीसरा रहेगा डिफेंस। तो इन तीनों सेक्टर पर पॉजिटिव। और रेलवे की बात करें तो चाहे आईआरसीटीसी हो या फिर कंटेनर कॉर्पोरेट, इन सब पे पॉजिटिव व्यू है। कॉनकोर की ओवरऑल बात करें तो दो दिन पहले जो डिक्लाइन आया था उसमें 816 818 का बेस बना है, जो एक मेजर सपोर्ट का काम करेगा और अब हल्का सा मोमेंटम में 880 और फिर 950 तक के मूव बनने चाहिए।
एक दो शेयर जरा और स्क्रीन पे मैं आपके लेके आता हूँ। एक बार आरती गेल हो गया, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स पूछना चाहता हूँ लेकिन काफ़ी चल चुका है।
डिम्पी एक करना चाहूंगा।
हाँ चंदन सर आप कुछ कह रहे हैं, प्लीज़ बताइए ना।
बिल्कुल, तो डिम्पी हम जब डिफेंस और इन सब की बात कर रहे हैं तो शिपिंग को नहीं मिस किया जा सकता है। और शिपिंग में मेरे एक प्रिफर्ड काउंटर है कोचिन शिपयार्ड और ये सब माझगांव डॉक और तो कोचिन शिपयार्ड पे मैं नया खरीदारी की सलाह दे सकता हूँ। और मैं इसलिए भी जिक्र करना चाहता हूँ क्योंकि आपके चैनल पे काफी बार इसके बारे में मैंने चर्चा की थी। अब एक नया ब्रेकआउट कोचिन शिपयार्ड में बना है, 335 340 के बीच में इसको, तेरह सौ पैंतीस, तेरह सौ चालीस के बीच में इसको ले लीजिए। 1300 का सपोर्ट रहेगा, ऊपर में 1380 से 1390 तक के टारगेट बनने चाहिए। तो कोचिन शिपयार्ड एक और नया सजेशन और नई एडवाइस यहाँ पे रहेगी।
ठीक है, डन सर। मैं वैसे पता ही करता आपसे सर, क्योंकि मझगांव भी चल रहा है और कोचिन भी चल रहा है। मेरा क्वेश्चन ये होता है कि मझगांव और कोचिंग में से क्या लें। जरा मझगांव डॉक भी आप दिखाओ ना स्क्रीन पर जरा। आज वापस डिफेंस वाले शेयर काफ़ी एक्टिव है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स के अंदर भी काफ़ी अच्छी पोजीशनिंग हो रही है। एच ये देखो मझगांव डॉक भी डेज हाई पे है और कोचिन तो सर ऑलरेडी आपने बोल ही दिया, और हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स भी अच्छा चल रहा है। बीईएल भी एक बार जरा स्क्रीन पर दिखा सकते हो, इसके अंदर भी पोजीशनिंग काफ़ी अच्छी बनी है। बीईएल ये भी दिखाओ, करीब चार साढ़े चार परसेंट की मजबूती के साथ शेयर ट्रेड करा है। कपिल जरा चेक करना बीईएल ये कैरी फॉरवर्ड ट्रेड है क्या? मतलब आज का तो ठीक है जो मेरे से मिस हो गया सो हो गया, लेकिन क्या उसके बाद रखे रहना चाहिए जिनके पास पोजीशन है ये?
ये सर, जैसे ये चंद्र जी ने बताया कि सीपीएसई सेक्टर्स में ऑलमोस्ट एक पॉजिटिव ट्रैक्शन रहा, बीईएल भी एक काफी शानदार स्टॉक रहा हुआ है। आज के इस पर्टिकुलर महीने में अभी तक पच्चीस टका जितना मूव आ गया है और उसका हम स्ट्रक्चरली भी चेंज देखते हैं ना, मींस 1996 से लेके अभी तक का जो मैं इसका ट्रेंड का एनालिसिस करता हूँ तो इस स्टॉक का हमेशा वैसा ही हुआ है कि सात से आठ साल तक का बेस बनाया हुआ है और उसका ब्रेकआउट हमें देखने मिला हुआ है। जो ये जो सात साल का कंसोलिडेशन का पैच का ब्रेकआउट तो जो था वो हमने 2021 में देखने मिला था, अभी तक तो सिर्फ दो साल ही हुई है और भी आने वाले टाइम में इसमें और भी अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने मिल सकती है। शॉर्ट टर्म के लिए भी इसको होल्ड बिल्कुल किया जा सकता है।
ठीक है, ये बात तो बीईएल की हुई, पीएसयू स्पेस सारे अच्छे चले, लेकिन एक ऐसा काउंटर जो इस साल में जिसने नेगेटिव रिटर्न दिया या रिलेटिवली बहुत ही कम चला, उसमें अब शॉर्ट कवरिंग का बाउट बना हुआ है और वो उस पैक से है जिसकी बात अभी थोड़ी देर पहले डिम्पी भी कह रहे थे, जहां रोल ओवर स्ट्रॉन्ग है, वो है एनर्जी पैक। गुजरात गैस की हम बात कर रहे हैं, शॉर्ट कवरिंग का एक बाउट है यहां पर, क्या एक थोड़ा सा रिलेटिवली मूवमेंट देखने को मिल सकती है क्योंकि ये चला नहीं है कुछ ज्यादा? क्या गुजरात गैस थोड़ी, क्योंकि इसमें पेस आती है लेकिन फ्रिजल आउट भी बहुत जल्दी हो जाता है, अब अगर इसमें कोई एंट्री पॉइंट ढूंढता है तो किस लेवल्स के लिए इसमें एंटर करना चाहिए?
तो प्रियंका देखिए, ऑलरेडी अगर मैं देखूं तो यहाँ पे यू नो लेट अक्टूबर से 400 से एक मूव शुरू हुआ था जो अभी करीब 450 के आसपास आके स्टॉक यहाँ कंसोलिडेट कर रहा है। अब यू नो जिसने एग्जिस्टिंग पोजीशन ली हो यहाँ पे थोड़ा सा पोजीशन स्लाइड कर दें, क्योंकि दो तीन टेक्निकल पॉइंट्स हैं जिसके बेसिस पे यहाँ पे थोड़ा सा सप्लाई जोन जो है ये क्रिएट हुआ है। सो 450 से लेके 460 का जो जोन है यहाँ पे आप स्टॉक को थोड़ा सा कंसोलिडेट करते हुए देखेंगे। तो मेरे लिए इस स्टॉक में जो फ्रेश एंट्री बनेगी, you know where the momentum could come back strongly, वो है 460 के ऊपर। The actual level is actually 458, but I am just rounding it off, which is 460। तो 460 के ऊपर अगर ये स्टॉक निकलता है तब इसमें फ्रेश एंट्री ली जानी चाहिए। जो ये नियर टर्म सप्लाई प्रेशर्स थे इसमें, ये उस लेवल के आसपास यहाँ पे आपको यू नो खत्म होते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग, थोड़ी सी मुनाफा वसूली कर लेना is not a bad idea because stock could spend some time here. Once it's once this crosses 460, तब आप देखेंगे कि यहाँ पे जो 485, 499 के जो लेवल्स हैं यहाँ तक के लिए एक मूव शुरू हो सकती है।
कि एक बार के लिए जिन्होंने 400 लेवल पे एंटर किया है वो यहां से निकल जाए और उसके बाद री एंटर करे, री इनिशिएट करे longs on a level which you prescribing. ठीक है, तो एक बार के लिए यहाँ से प्रॉफिट बुक कर लें। ज्यादा फेवरेबल कौन से दूसरे stocks होंगे? ऑल कार्गो की बात करते हैं क्योंकि इनका ये जो लास्ट वीक न्यूज आई थी, वैल्यू अनलॉकिंग की बात भी थी, अपना इन्होंने जो अपना डीमर्ज करा था अपने इंटरनेशनल बिजनेस को, उसके बाद स्टॉक में लगातार एक अपमूव है। चंदन, आज भी 6% की मूव के लिए ऑल कार्गो में आज भी ट्रेड, क्या यहाँ से भी लॉन्ग की सलाह रहेगी? कितनी स्ट्रीम और बाकी दिखती है अभी स्टॉक में? फंडामेंटल न्यूज पॉजिटिव है, लेकिन टेक्निकली क्या सपोर्ट कर रहा है चार्ट?
हाँ बिल्कुल, आपने अल्कार्गो की बात कर रहे हैं और अल्कार्गो को देखोगे तो एक पॉजिटिव सेटअप यहाँ पे देखने को मिला आपको। और ओवरऑल आप देखोगे कि इस सेक्टर में मूवमेंट आ रहा है और वीकली चार्ट पे यहाँ पे कंसोलिडेशन ब्रेकआउट होके और तीन चार दिन में बड़ी मूव बनी है। और मैं मंथली चार्ट सेटअप देखूँ तो यहाँ पे आई थिंक छः सात महीने के हाईएस्ट लेवल पे काउंटर चल रहा है। तो गैप अप होने के बाद रन अवे गैप और एक चैनल का ब्रेकआउट हुआ है तो पॉजिटिव बायस रहेगा। 318 का सपोर्ट रहेगा, ऊपर में 335 340 तक के टारगेट।
300 ऊपर तक के लेवल्स भी आपने पहला और दूसरा टारगेट भी बताया। एक और स्पेस, क्योंकि मेटल एंड माइनिंग ही हम क्लियरली बात भी कर रहे हैं, और हिंदुस्तान कॉपर आप अब भी देखें तो यहाँ पर फ्यूचर्स में अब भी तेजी दिख रही है। एक बड़ी मूव पिछले हफ्ते ही हिंदुस्तान कॉपर में आई है, लगातार ये स्टॉक चल रहा है और लॉन्ग टर्म बेट है, हमारे कई एक्सपर्ट्स बात कर चुके हैं इस पे। लेकिन फिर भी जो नीचे से राइड कर रहे हैं इसे 180 190 के लेवल से, क्या एक बार के लिए बुक हो, बुक कर लें या अब भी थोड़े से और गेन्स के लिए रुके यहाँ पर? कपिल, हिंदुस्तान कॉपर का चार्ट चेक करके बताएं।
जी, हिंदुस्तान कॉपर की काफी अच्छी मोमेंटम आई हुई है। इस महीने में ऑलमोस्ट 35% जितना मूव आ गया है, स्ट्रॉन्ग बुल कैंडल है और इस महीने में कहाँ भी, भी हमें कुछ रिएक्शन नहीं देखने मिला है। टेक्निकल हम इसको मारूबुजू कैंडल कहते हैं। और स्टॉक प्राइस की चाल तो अभी चल रही है, कोई रिवर्सल साइन नहीं है, तो प्रॉफिट बुकिंग करने की तो बात तो यहाँ पे नहीं आती है। और स्टॉक प्राइस के जो इमीडिएट अपसाइड मोमेंटम का जो मैं रिएक्शन देखता हूँ मंथली चार्ट पे, वो मुझे कहाँ ना कहाँ पे इसका 250 से लेकर दो सौ सत्तावन के बीच में देखने मिलता है। तो वहां तक मोमेंटम को चेक होने दीजिए और वहां पे अगर कुछ थकावट स्टॉक में देखने मिलती है या फिर रेड कैंडल की कुछ फॉर्मेशन देखने मिलते हैं तो बेशक वहां पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, लेकिन अब भी अभी के लिए फिलहाल होल्ड करना चाहिए।
ठीक है, <clears throat> एक बार वापस से मैं आपको इंडाइसिस दिखाता हूँ, चेक कीजिए ज़रा इंडाइसिस को देखिए, आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा। Nifty दिखाइए, bank Nifty दिखाइए एक बार ज़रा स्क्रीन पर। Nifty बिल्कुल सपाट जैसा ही चल रहा है, कोई खास मोमेंटम नहीं, वही नौ दस पॉइंट, नौ दस पॉइंट। और मैं कह रहा हूँ जिन्होंने छुट्टी नहीं ली ना <clears throat> उनको कई बार फील होगा कि उन्होंने छुट्टी क्यों नहीं ली, क्योंकि मार्केट इंडाइसिस तो कम से कम छुट्टी वाली फीलिंग आपको करवाएंगे, और जो छुट्टी पे है वो तो एंजॉय कीजिए, उनका तो खैर कोई कहना ही नहीं है, उनकी तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन जिनके पास नहीं है ना छुट्टी, तो उनको ऐसा देख के लगेगा कि क्यों मैंने काश छुट्टी ले ली होती। अगर मैं इंडाइसिस को देखता हूँ तो हाँ, stocks देखेंगे फिर तो खैर कहानी अलग है ऑल टुगेदर। एक बार ज़रा सारे आईटी कंपनीज आप वापस से दिखा सकते हैं, ज़्यादातर IT company Infosys, Wipro, HCL Tech, Tech Mahindra, TCS, सारी की सारी आईटी कंपनीज नीचे है और इंडाइसिस भी आज आपको वापस नीचे दिख रहा होगा। ये चर्निंग का पार्ट है और बॉस कुछ नहीं है। आपको आईटी नीचे रख के थोड़ा सा रिलायंस एक बार जरा रिलायंस भी दिखाना, जो दिखाइए एक बार जरा रिलायंस को भी।
आप रिलायंस ऊपर देखिए, आपको स्क्रीन पर दिखेगा रिलायंस। एक शेयर में आपको और दिखाता हूँ जरा, रिलायंस तो दिखाना ही दिखाओ, यस दे दिखाओ। एक जरा बैंकिंग काउंटर्स में से आप एसबीआई दिखाओ, आप एक्सिस बैंक दिखाओ आप, ठीक है, ये दो बैंक और दिखाओ, एक्सिस और एसबीआई, ये बाकायदा डेज हाई पे ही खड़े होंगे, ठीक। तो ये क्या पोजीशनिंग अच्छी हो रही है, ये इंडाइसिस को चर्न करके बांध के रखा हुआ जिसको कहते हैं ना, वैसे वाला। ऑप्शंस का ट्रेड है, आदित्य अरोड़ा हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे पता करते हैं। आदित्य जी नमस्ते सर, बताएं आज आप कौन सा ऑप्शन दे रहे हैं, कौन सा शेयर की कॉल है या पुट है?
नमस्ते, वेरी गुड मॉर्निंग। देखिए, मुझे लगता है कि आज केमिकल सेक्टर में अच्छा ट्रैक्शन है। आप चाहे एसआरएफ की बात करें, यूपीएल की बात करें, आरती इंडस्ट्री की बात करें, तो मुझे वहाँ डेटा में लॉन्ग बिल्डअप दिखता है और अच्छा मोमेंटम दिखता है। पैटर्न्स बुलिश है, तो आरती इंडस्ट्री में हम आज ट्रेड करेंगे। 600 का कॉल बाय करेंगे 34.70 और 620 का कॉल सेल करेंगे 24.95। मैक्सिमम लॉस है इसमें 9750 और मैक्सिमम प्रॉफिट है 10,250। मेरे कॉल देने के बाद थोड़ा बढ़ गया है, बट स्टिल मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि मोमेंटम स्टॉक में पॉजिटिव है और यहाँ केमिकल सेक्टर में अच्छा अपसाइड दिखता है। तो बुलिश स्ट्रैटेजी है, स्टॉक ऊपर जाएगा तो पैसा बनेगा।
ठीक है, आरती इंडस्ट्रीज है, 600 की कॉल आप प्लस करें, 620 की कॉल को बेचना है। इस बीच इसका पूरा फ़ायदा आपको मिल जाएगा करीब दस रुपये का, और साढ़े नौ हज़ार तक का प्रॉफिट आ सकता है एवरी कैलकुलेशंस के बाद। तो जिस जगह पर आप खड़े हो बुलिश एंगल्फिंग है, और आप जिस जगह पर खड़े हो आप, आप वहाँ की कॉल को प्लस करो, जहाँ जाना है वहाँ की कॉल को भेज दो, इस बीस रुपये का बेनिफिट आप उठा लो। ठीक सर, ये रिस्क रिवार्ड ठीक है ना? ये नुकसान और मुनाफा हमने ऊपर नीचे किया, दस हज़ार प्लस का फ़ायदा और नौ हज़ार का नुकसान, ऐसा ही है क्या? Ratio one is to one है क्या आदित्य, अगर है लाइन पे तो आप?
हाँ, वन इज टू वन का रेशियो है। मैंने सुबह कॉल दिया था तब थोड़ा सा प्राइस नीचे था, अभी स्टॉक थोड़ा बढ़ गया है। तो अगर रिस्क टू रिवॉर्ड थोड़ा सा एडजस्ट करना है तो 640 का कॉल बेच सकते हैं इंस्टेड ऑफ 620। तो वन इज टू वन से वन इज टू टू का रिस्क रिवॉर्ड बैठ जाएगा, तो फेवरेबल रहेगा फॉर बुलिश ट्रेडर्स।
सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. थोड़ा नीचे आ जाए तो फिर ज़्यादा ठीक होगा। और वैसे हमने पता है सर, आरती इंडस्ट्रीज ना आज हमने खुलते ही पता कर लिया था अपने एक्सपर्ट से, और हमको भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा था, 600 आना चाहिए था। दो तीन दिन पहले हमने आरती इंडस्ट्रीज़ का बाकायदा एक चार्ट शेयर करके आपके सामने ट्रेड भी रखा था, 620 हमारा टारगेट था, वो आपको दिखाएंगे भी। हमने परसों तरसों ही मैंने ही कॉल दी थी आरती इंडस्ट्रीज से, सुबह हम जो शेयर देते हैं ना उसके अंदर। खैर एनी हाउ, खुश जरा मेरे को देख के बताएंगे इस बीच आपने कोई और ट्रेड नोटिस किया है क्या?
तो डिम्पी, मुझे यहाँ पे जो कुछ एक stocks पसंद आ रहे हैं वो एक है एचएफसीएल। आप देखें तो बहुत समय बाद इसमें एक रौनक लौटती हुई you know नजर आई है, बीच में कंसोलिडेशन फेज में चला गया था, फिर एक राउंड ऑफ प्रॉफिट बुकिंग भी आया है। तो एचएफसीएल एक स्टॉक है जो हमारे रेडार पे है कुछ समय से। हमने ये एडवाइजरी के तहत हमारे क्लाइंट्स को भी रिकमेंड किया है एज अ पोजिशनल बाय। तो यहाँ पे 88 एंड 95 के दो टारगेट्स के लिए अभी भी एक पोजिशनल एंट्री ली जा सकती है और जो स्टॉप लॉस है वो जो इसके नियर टर्म सपोर्ट जोन्स हैं, you know just under you know 80 which 78 kind of levels यहाँ पे बनता है। तो पोजिशनली आप देखें तो HFCL is poised for another round of up move here. So जैसा मैंने कहा 88, 95 के दो टारगेट्स के लिए अभी भी इसमें एंट्री ले सकते हैं।
पर आप एंट्री पॉइंट रिकमेंड कर रहे हैं। इस बीच कई ब्लॉक्स लगे हैं, अरमान फाइनेंशियल वहाँ क्यूआईबी फंड रेजिंग की न्यूज़ थी, वहाँ पर कुछ ब्लॉक लगे हैं और, और साथ ही एप्टस वैल्यू पे भी कई सारे ब्लॉक्स लगे हैं, आप बीएसई पर यहाँ देखें तो। एक और स्टॉक लेकिन डिस्कस करते हैं जिसमें फंड रेजिंग की खबर है और बोर्ड बैठक होनी है 28 दिसंबर को। हम बात कर रहे हैं स्वान एनर्जी की और ये स्टॉक भी लगभग 480-470 से एक साइड चला है, 507 के आसपास है इस वक्त। स्वान एनर्जी में इस तरह कैश का काउंटर है। चंदन, आप एक बार ट्रैक करके हमें बताएंगे नीचे से जिन्होंने होल्ड किया वो किन लेवल के लिए रुके?
जी प्रियंका जी देखिए स्वान एनर्जी की बात कर रहे हो, काफी अच्छा रनअप इस स्टॉक ने पिछले पाँच छह महीने में देखा था। अभी आप देखोगे चार पांच महीने से रेंज में, और मेरे हिसाब से एक हल्का सा ट्रिगर चाहिए एक नई रैली के लिए। 508 के आसपास ये चल रहा है और पिछले छह दिनों से देखें तो हायर बेस बन के और 475, 480 का सपोर्ट यहाँ पे शिफ्ट हो रहा है। तो खरीदारी की सलाह रखेंगे, 490 का इमीडिएट सपोर्ट रखिए, ऊपर में 530 के टारगेट के लिए।
ओके, तो नया ट्रिगर क्या ये 28 दिसंबर को जो फंड रेजिंग की न्यूज़ है उससे मिल सकता है? क्योंकि स्टॉक पर एक फंडामेंटल राय भी हमने लास्ट टू लास्ट वीक ली थी, बड़े टारगेट यहाँ एक्सपर्ट्स के हैं और हमारे साथ विनीत आए भी थे इस पर बात करने के लिए, लेकिन टेक्निकली चंदन को एक रीजन चाहिए होगा बड़ी रैली के लिए यहाँ से। ठीक है, वेट आउट वेट आउट करते हैं 28 दिसंबर, जो कि इसी हफ्ते में इनकी फंड रेजिंग की बोर्ड बैठक भी है। एप्टस वैल्यू को एक बार कपिल के साथ डिस्कस करते हैं। यहाँ कई सारे ब्लॉक्स लगे हैं और अब ब्लॉक के बाद लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी एप्टस वैल्यू हाउसिंग में है। क्या इसमें इन लेवल पर एंटर करना चाहिए कपिल?
बेसिकली हाउसिंग फाइनेंस के अंदर स्टॉक को देखने जाए तो काफी सारे stocks में हमें एक पॉजिटिव मोमेंटम ही देखने मिल रहा है और एप्टस भी एक जब भी लिस्टिंग के बाद में काफी सारा एक पेन देखने मिला था, लेकिन उस पेन से अभी उभर रहा है स्टॉक। वीकली चार्ट पे इसका स्ट्रक्चर इंप्रूव हो गया है, जो उसका बेस बना के प्राइसेस ने ब्रेकआउट ऑलरेडी दे चुके हैं। अभी फिर से एक मोमेंटम तो है, लेकिन उसके मोमेंटम के बाद में नेक्स्ट बेस जो उसके रेजिस्टेंस में देख रहा हूँ तो काफी करीबी आ रहे हैं, लेकिन एक शॉर्ट टर्म ट्रेड जरूर से इसमें बिठाया जा सकता है। 334 के लेवल पे चल रहा है और ऊपर, ऊपर में मैं देख रहा हूँ तो 355 के मुझे अपसाइड पोटेंशियल इसमें देखने मिलते हैं और स्टॉक ने काफी अच्छा बेस बना के ऊपर जाए, थोड़ा सा टाइम ले सकता है, लेकिन एक बार जब ये स्टॉक 338 के लेवल्स क्रॉस कर जाता है तभी हम इसको बाय कर सकते हैं 355 के लिए।
एप्टस वैल्यू पे ये बात रही, आ, लेकिन कुछ और stocks की बात करते हैं। अगर आप डेरिवेटिव साइड पर देखें तो इस वक्त आपको मुथूट फाइनेंस में भी अच्छा एक रनअप दिख रहा है। इनफैक्ट एक बार मोतीसंस ज्वेलर्स के भी सेटल कहाँ होता हुआ प्राइस दिख रहा है, लगभग 104 पर, एक तीन, थ्री फोर्टी थ्री पर सूरज स्टेट की सेटल दिख रही है प्राइस और 100 के आसपास, 109, 100% का प्रीमियम मोतीसंस। और इसमें आपको याद होगा इसकी एंकर बुक भी बहुत स्ट्रॉन्ग थी, इसको सब्सक्रिप्शन फिगर्स बहुत स्ट्रॉन्ग मिली थी पूरे, सिर्फ आरपीजेड नहीं मोतीसंस सभी में। तो ये स्पेस है जो काफ़ी लुक्रेटिव भी लग रहा है और आप ज्वेलरी काउंटर जो ऑलरेडी लिस्टेड है उसमें भी आप देखें मोमेंटम काफ़ी समय से चल रहा है। तो लिस्टिंग गेन्स के बाद भी स्टॉक में चलने की आ, कितनी गुंजाइश है इसे आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल देखते हैं कहाँ सेटल होते हैं प्राइस। आपको मुथूट माइक्रोफिन वहाँ लगभग चार साढ़े चार परसेंट का थोड़ा सॉफ्ट म्यूटेड सा दिख रहा है ये, लेकिन दूसरे दो स्पेसेस हैं जहाँ पर आपको सूरज, सूरज एस्टेट को भी लगभग म्यूटेड सा रिस्पॉन्स मिल रहा है, लेकिन ज्वेलरी स्पेस में अच्छा एक्शन एक्सपेक्टेड है कि वहाँ एक अच्छी लिस्टिंग हो सकती है जो आपको दिख भी रहा है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन इस बीच कुछ stocks जहाँ पर अच्छा एक्शन है उसमें मुथूट फाइनेंस वहाँ पर एक बिल्टअप अच्छा है, इनका भी आगे आईपीओ आना है और इस ट्रिगर पे स्टॉक चला भी है। लेकिन आज के इस मोमेंटम को कैसे अप्रोच करना चाहिए कुश? मुथूट फाइनेंस
तो प्रियंका, मेरे हिसाब से यहाँ, जी हाँ, मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ा सा you know wait and watch की रणनीति अपनाए जिनके पास पोजीशन नहीं है, क्योंकि 1495 1500 का रेजिस्टेंस है and not just you know near term. आप देखिए तो uh, करीब you know last एक डेढ़ महीने से यही लेवल है जिसको क्रॉस नहीं कर पाया है, तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग कर लेना एडवाइजेबल रहेगा। एक अच्छा सा round of you know up move आया था, बट ये 1500 के पास अब मेरे ख्याल से थोड़ा सा कंसोलिडेट करता हुआ नजर आएगा। 1500 is taken out, then आप इसमें मोमेंटम आते हुए देखेंगे तो तब हम कंसिडर करेंगे कि इसमें फ्रेश ट्रेड लेना है कि नहीं। अभी के लिए यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग की सलाह रहेगी, या जैसा हम अक्सर रिकमेंड करते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ इसमें बने रहें, तो 1465 के आसपास ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा दें जिनकी एग्जिस्टिंग पोजीशन हो।
हम्म। खैर मार्केट रेंज में है। बालाजी अमाइंस को देखिए आप, फिर से आज सात परसेंट ऊपर आ चुका है। बालाजी अमाइंस ये एक सौ साठ रुपये ऊपर है और आज खुलते प्लस करने की रिकमेंडेशन थी बालाजी अमाइंस में। एक सौ साठ का अगर फिफ्टी भी लिया अस्सी रुपये, उसका भी फिफ्टी परसेंट कर देता हूँ चालीस रुपये, उसका भी फिफ्टी परसेंट कर देता हूँ बीस रुपये। किसी भी जगह पर आप आए हो बालाजी अमाइंस में, तब तक आप प्रॉफिट ही लेके आए हो। और मैं आपको बताऊँ, अभी तक हमने जो शेयर डिस्कस किया आपको लग रहा होगा कि रिपीट ही हो रहे हैं, रिपीट नहीं हो रहे बॉस। अगर आप सारे शेयर्स को डिस्कस करने जाओगे, अच्छे शेयर्स बुरे शेयर्स के अंदर दब जाएंगे। सिर्फ अच्छे शेयर डिस्कस करो जहां आपको लग रहा है कि मोमेंटम भी है और फ़ायदा भी है। इसमें कोई दो राय, आरती इंडस्ट्रीज देखो डेज हाई पे, लॉरस लैब दिखाता हूँ डेज हाई पे, हीरो मोटोकॉर्प दिखाता हूँ डेज हाई पे है, गेल दिखाओ डेज हाई पे है।
आप अल्कार्गो देखो डेज हाई पे है। ये सारे शेयर आपको वैसे ही दिखेंगे जहाँ पर आपका मोमेंटम अच्छा बनता हुआ दिख रहा है। इसलिए ज़्यादा डिस्कशन नहीं, जो है वो पक्का होना चाहिए और वो ठीक होना चाहिए, ये ज़्यादा ज़रूरी होता है। खुश इस बात से ज़रूर एग्री करेंगे। और क्योंकि मैं एक रिटेलर के तौर पर, मैं खुद भी एक ब्रोकिंग हाउस से निकला हुआ हूँ बॉस, मैंने तो सौदे पंच करवाए, मैं तो डीलर भी रह चुका हूँ, मैंने इन्हीं हाथों से सौदे पंच किए हुए हैं, तो मेरे को पता मानसिकता क्या होती है डीलिंग रूम की। उस समय टीवी पे बोलना अलग बात है, सौदे पंच करके प्रॉफिट लेना अलग बात है, वो एक अलग गेम होता है। उसमें आपके पास पूरे राइट नहीं होते, उसमें पैसे लगे हुए होते हैं, उसमें इतनी फ्रीडम ही नहीं है कुछ चीज़ों की बोलने की या बात रखने की। खैर एनी हाउ आगे बढ़ जाएं। एक दो शेयर और लिस्ट में आ रहे हैं। एक्चुअली राइट्स का भी एक शेयर है, चार परसेंट ऊपर है। मेरे को इसमें कोई ट्रेड बन रहा है, मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा है। एक काम करते हैं, कपिल से पता कर लेते हैं, काफ़ी देर से मरसत हैं अभी। कपिल एक बार ज़रा राइट्स का शेयर आप चेक करोगे, कोई ट्रेड बनता है तो ज़रा बता दो बॉस।
जी, राइट्स के मैंने मंथली चार्ट पे जी, मेरी आवाज आ रही है? मेरी आवाज आ रही है?
हाँ हाँ आ रही है, आ रही है आपके पास सर, बताइए।
और राइट्स का जो मैंने मंथली चार्ट पे देखता हूँ, थोड़ी टाइम पहले हमारे इस पे बाय कॉल भी रहा हुआ था और मंथली चार्ट जो उसका फॉर्मेशन रहा हुआ तो बहुत ही बेहतरीन रहा हुआ है, अच्छा कंसोलिडेशन पैच आया हुआ है और जितनी हाई टाइम फ्रेम पे जो पैटर्न बनती है उनका सिग्निफिकेंस भी बहुत ज्यादा ही होता है। स्टॉक का फ्लैग पैटर्न ब्रेकआउट हमें देखने मिलता है। इन डेली चार्ट पे स्टॉक ऑलरेडी चार पांच परसेंट से मूव हो गया है, तो मैं मानता हूँ कि पाँच सौ नौ से लेके इसके जो middle point of the range है स्टॉक की फोर नाइनटी थ्री, तो ये आपका एक एक्यूमुलेशन जोन रहेगा, ना कि बाय एक साथ करें, लेकिन एक्यूमुलेशन जोन हम इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं। इमीडिएटली स्टॉक का जो अपसाइड पोटेंशियल मुझे लग रहा है वो फाइव ट्वेंटी फाइव का है और फाइव ट्वेंटी फाइव का जैसे ही स्टॉक ये, ये लेवल लांग देता है तो उसके ऊपर में फिर से स्टॉक प्राइस के लेवल मुझे फाइव सिक्सटी के लेवल के देखने अच्छे देखने मिलते हैं। तो स्ट्रक्चर बहुत, बहुत ही अच्छा है, एक्यूमुलेट कर सकते हैं फाइव ट्वेंटी फाइव और फाइव सिक्सटी के लिए।
ठीक है, डन। तो आपने इस पर बाय दे दिया सर, हमने बाकायदा स्टैंपिंग लगा दी, लेवल्स भी आप बता रहे हैं, वो सब नोटिस हो रहा होगा। खैर हम आगे बढ़ते हैं। आपको पता ही है नौ पचास के आसपास एक मैनेजमेंट हमारे साथ जुड़नी थी, वो जुड़ चुकी हैं। रामकृष्ण फोर्जिंग की मैनेजमेंट है। एसीआईएल के अधिग्रहण को एनसीएलटी से मंजूरी मिल गई है। इसके साथ साथ कंपनी के आगे विस्तार की योजना क्या है, इस पे बातचीत करने के लिए कंपनी के CFO and executive director Lalit Khetan हमारे साथ जुड़े हैं। ललित जी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच पहले तो समय देने के लिए। सर पहले तो बिल्कुल ही बेसिक क्वेश्चन, ये जो एसीआईएल का एक्विजिशंस की बात है, इससे आपकी ताकत कितनी बढ़ेगी, स्ट्रेंथ कितनी आएगी, पहले आप ये बता दीजिए, फिर और बातें आपसे और भी करनी है, पहले यही बताइए आप सर।
नमस्कार। एसीआईएल की बात करें तो एसीआईएल इज एक मशीनिंग यूनिट है, मतलब ये फोर्जिंग जो प्रोडक्ट होते हैं उसकी मशीनिंग करती है। सो, uh, हमारी कैपेबिलिटी क्रैंकशाफ्ट मशीनिंग के रूप में काफी हद तक इंप्रूव हो जाएगी और ये जो सेक्टर है फार्म सेक्टर उसको कैटर करती है, तो फार्म सेक्टर में हमारा प्रेजेंस काफी अच्छा हो जाएगा और काफी सिनर्जी है दोनों कंपनियों के बीच में, मतलब रामकृष्णा फोर्जिंग और एसीआईएल के बीच में in terms of adding value. आप अगर देखें तो जिसकी जितने भी फोर्जिंग है वो रामकृष्णा फोर्जिंग के फोर्जिंग प्लांट से सप्लाई होगी, जिससे कि हमारी फोर्जिंग लाइन को ज्यादा ऑप्टिमाइजेशन कर पाएंगे हम। उसके अलावा जो प्रोडक्ट हैं, जो हमारे एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है वो हम एसीआईएल के कस्टमर्स को ऑफर कर पाएंगे और एसीआईएल का जो प्रोडक्ट है वो रामकृष्णा फोर्जिंग के एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को ऑफर कर पाएंगे। तो ये सारी चीजें आपस में एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेगी और हम यूनिट को बहुत जल्दी इसलिए टर्न अराउंड कर पाएंगे।
मॉर्निंग लाला जी, स्वागत है आपका। तो यानी ये एक जो एक्विजिशन है ये आपको स्ट्रेंथ और देगी, लेकिन एक बार आपसे 2024 का आउटलुक भी समझना चाहते हैं, क्योंकि सीवी सेगमेंट में ग्लोबल लेवल पर थोड़े से कंसर्न्स, ग्लोबल स्लो डाउन के कंसर्न्स तो हैं। हालांकि इंडिया के ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स काफी स्ट्रॉन्ग और ब्राइट हैं, लेकिन फिर भी क्या आप थोड़ा सा स्लो डाउन एंटिसिपेट कर रहे हैं एनए क्लास एट ट्रक्स के ऑर्डर इनफ्लो को लेकर?
नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप देखो नवंबर महीने के ऑर्डर जो क्लास एट के थे वो काफी बेहतर थे पुराने ऑर्डर से, लेकिन हमारे ओवरऑल ऑर्डर्स की पोजीशन देखें तो बहुत अच्छी है। यस, थोड़े ग्लोबल हेडविंड है North America and I will say Europe में, लेकिन uh, ये टेम्पोररी है। और अगर स्पेसिफिक आरके फोर्ज की बात करें तो हमारे पास काफी नए ऑर्डर है, हमारे कोई हेडविंड का कोई फर्क नहीं पड़ने वाला और हम बेहतर करेंगे। जो हम अभी तक नतीजे पहले आ रहे थे उससे बेहतर नतीजे उम्मीद कर रहे हैं अगले दो तीन क्वार्टर में, हर क्वार्टर में पिछले क्वार्टर से बेहतर करने की उम्मीद कर रहे हैं। हाँ, ओवरऑल मार्केट में ग्रोथ थोड़ा टेपर हो सकता है, लेकिन छह से नौ महीने बाद ये मार्केट काफी तेजी से आगे बढ़ेगा, इवन इन ओवरसीज मार्केट, जो सिग्नल्स हमको हमारे ओईएम्स और कस्टमर से मिल रहे हैं।
सर, आपकी टिपिकली कंपनी जो है ना वो क्लास एट ट्रक्स के लिए बहुत जानी जाती है और आ, मैं ये भी बोलूँगा कि कमर्शियल व्हीकल्स में भी आप काफ़ी अच्छे से काम करते हैं, आपकी कंपनी का काफ़ी नाम है इसके अंदर। सर, मेरे को ना आउटलुक चाहिए 2024 का कमर्शियल व्हीकल्स को लेकर, इस समय क्या आउटलुक चल रहा है, क्योंकि आपसे बेहतर कौन बताएगा जिनकी बुक्स ही उसके साथ बनी हुई है।
नहीं, नहीं, तो निश्चित पहले मैं क्लास एट पे क्लैरिफाई करना चाहूँ। देखिए, क्लास एट एक वेरिएंट है, बट हम केवल क्लास एट पे डिपेंडेंट नहीं है। क्लास फाइव, सिक्स, सेवन सब तरह के जो प्रोडक्ट हैं हम उसमें मौजूद हैं और उसके अलावा भी काफी नॉन ऑटो प्रोडक्ट में भी हम मौजूद हैं। सो सर्टेनली क्लास एट से एक बेंचमार्क किया जाता है कंपनी को, लेकिन मैं बोलना चाहूंगा कि इसमें बहुत ज्यादा डिपेंडेंसी नहीं है कंपनी की, क्योंकि अलग-अलग प्रोडक्ट अलग-अलग क्षेत्र में हम डाइवर्सिफाई कर चुके हैं। उसके अलावा अगर आप आउटलुक की बात करें, सर्टेनली हमने पहले भी आउटलुक दिया था और अभी भी हम उस पर गाइड, उस गाइडेंस पे कायम है कि हम कम से कम बीस परसेंट ग्रोथ करेंगे year on year CAGR basis पे। इन आरके फोर्ज की बात करें तो, एंड जिस स्थिति में है और जो कॉन्फिडेंस लेवल है, हमको लगता है हम उससे भी बेहतर कर पाएंगे। इट डिपेंड्स अपॉन मार्केट, लेकिन मार्केट अगर आज के दिन जैसा है या टेपर रहता है या मॉडरेट रहता है इन टर्म्स ऑफ ओवरसीज, क्योंकि डोमेस्टिक काफी स्ट्रांग है अभी भी, तो भी हमको लगता है हम बहुत आराम से ये गाइडेंस मेंटेन कर पाएंगे।
मेंटेन रहेंगे क्योंकि इंडियन आउटलुक, डोमेस्टिक मार्केट का आउटलुक स्ट्रॉन्ग है। एक और चीज, क्योंकि आप नई एक्विजिशन के साथ साथ कुछ डिफरेंट सेगमेंट, नए सेगमेंट्स में भी फोरे कर रहे हैं आप, in fact cold and warm forging में, और ऑफ कोर्स इस, इस पूरे ईवी प्रोडक्ट का जो वैल्यू कर्व है उसमें आप अपनी जर्नी को ऊपर स्केल करना चाहते हैं। यहाँ पर आपको ये दो सेगमेंट में किस तरह का रिस्पॉन्स और एक्सपेक्टेशन है?
देखिए, वार्म फोर्जिंग हम ऑलरेडी हमने शुरुआत कर दी थी पिछले दो साल पहले से। कोल्ड फोर्जिंग हमारी पिछले अगले साल प्रोडक्शन में आ जाएगी और कोल्ड फोर्जिंग जो हमने यूनिट लगा रहे हैं वो बैक्ड बाय टेक और पे कॉन्ट्रैक्ट है। नेक्स्ट सेवन ईयर के लिए फुल्ली सोल्ड आउट प्रोडक्शन है हमारा उसका, एंड पहले वो आ जाए अगले तीन से चार महीने में, हमें उम्मीद है कि वो यूनिट प्रोडक्शन में आ जाएगी। उसके बाद हम आगे देखेंगे फर्दर वार्म फोर्जिंग और कोल्ड फोर्जिंग में क्या करना है, लेकिन सर्टेनली हम काफी उत्साहित हैं कोल्ड फोर्जिंग और वार्म फोर्जिंग के प्रोस्पेक्ट्स को लेकर मार्केट में, एंड हमको लगता है यहाँ पे काफी स्कोप है और हम काफी तेजी से आगे बढ़ सकते हैं। उसी तरह ईवी की बात करें तो हम धीरे धीरे ईवी स्पेस में अपनी जगह बना रहे हैं। हम अपने ओईएम के साथ क्लोजली काम कर रहे हैं और ईवी स्पेस में जो भी उनका डेवलपमेंट है उस पर अपने प्रोडक्ट डेवलप करके एक मार्केट शेयर बना रहे हैं। आज हमारा तीन प्रतिशत सेल ईवी प्रोडक्ट को लेकर है और उम्मीद करते हैं आने वाले समय में कम से कम छह आठ परसेंट हो जाएगा अगले दो से तीन साल में हमारे टोटल टर्नओवर का केवल ईवी प्रोडक्ट के लिए।
ललित जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज समय देने के लिए। इस नई एक्विजिशन के आगे किस तरह की प्रोस्पेक्ट्स हो सकता है वो हमें समझाने के लिए, और आउटलुक 2024 डोमेस्टिक मार्केट का स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, ये सब बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जल्दी आपसे फिर बात होती है।